नमस्कार दोस्तों, तो आज से हम एक नई श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं और ये श्रृंखला BPSC में आए हुए जितने भी सेक्शंस के विगत वर्षों के प्रश्न हैं सबका हम वीडियो अपलोड करेंगे। इस कड़ी में सबसे पहला है जीव विज्ञान। हमें पता ही है कि जीव विज्ञान के प्रश्न तो बिल्कुल BPSC में फिक्स होते हैं, पच्चीस क्वेश्चन या पच्चीस अब तो तीस तीस क्वेश्चन भी पूछने लगे हैं पर्यावरण को मिला करके। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है, पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी? तो इस पुस्तक के लेखक हैं डार्विन। तो विकल्प डी इसका सही आंसर है। डार्विन का ही पूरा नाम चार्ल्स डार्विन है और इनके द्वारा द्वारा जो सिद्धांत दिया गया उसे ही डार्विनवाद कहते हैं। डार्विनवाद को ही कभी-कभी प्राकृतिक वर्णवाद भी कहते हैं, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं the theory of natural selection. तो क्वेश्चन ऐसे ही बन सकता है कि the theory of natural selection किसने दिया? तो ये दिया था चार्ल्स डार्विन ने अपनी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में। वैसे कौन थे चार्ल्स डार्विन? तो जैव विकासविद थे इंग्लैंड के। दूसरा क्वेश्चन, मानव तंत्र में इंसुलिन किसका चयापचय नियंत्रित करता है? तो चयापचय मतलब कि मेटाबॉलिज्म। तो मानव तंत्र में इंसुलिन का काम कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करना होता है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के चयापचय को नियंत्रित करना होता है। तो इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर है। अच्छा, इससे जुड़े कुछ बात देख लेते हैं, जैसे कि व्याख्या में लिखा हुआ है इंसुलिन अग्न्याशय से अंतःस्रावी होता है। तो अगर क्वेश्चन ऐसे बनता है कि इंसुलिन अंतःस्रावी होता है कि बाह्यस्रावी होता है, तो इंसुलिन अंतःस्रावी होता है। कहाँ से? अग्न्याशय से। अच्छा, अग्न्याशय के बारे में भी एक दो पॉइंट देख लेते हैं। जैसे अग्न्याशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। पहली ग्रंथि तो आपको पता ही है कि यकृत होता है, यानी कि लीवर, और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? अग्न्याशय। इसी को पैंक्रियाज भी कहते हैं अंग्रेजी में। हार्मोन के साथ साथ ये पाचन एंजाइम को भी स्रावित करता है। कौन? अग्न्याशय। तीसरा पॉइंट अग्न्याशय के बारे में ये है कि लैंगरहैंस की दीपिकाएं भी यहाँ होती है। तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि लैंगरहैंस की दीपिकाएं मानव शरीर के किस अंग में होती है? तो अग्न्याशय में होती है। तो ये तो अग्न्याशय से संबंधित तीन फैक्ट हो गए। आप सुनते रहिए, जहाँ जहाँ पर भी अग्न्याशय आएगा मैं बार बार रिपीट करता रहूँगा। दूसरा इसमें पॉइंट था कि इंसुलिन लक्ष्य कोशिकाओं में ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनने की प्रक्रिया को भी प्रेरित करता है और ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का एक स्वरूप है। तो ये इससे जुड़ा हुआ व्याख्या था, इतना फैक्ट में नहीं जाना है, बस ये याद रखना है इंसुलिन अग्न्याशय से अंतःस्रावी होता है, ताकि अगर विकल्प में फंसा है कि अंतः या बाह्य तो पकड़ लेना है कि अंतःस्रावी होता है। और अग्न्याशय के बारे में तीन पॉइंट जरूर याद रखिए। इंसुलिन एक तरह का प्रोटीन होता है, प्रोटीन हार्मोन। तीसरा, निम्नलिखित में से एंटीबायोटिक है, तो एंटीबायोटिक क्या है? इसमें से पेनिसिलिन इन जो ये विकल्प ए में है और डी में जो है सल्फा डायनी डायजीन। तो पेनिसिलिन और सल्फा डायजीन ये दोनों क्या है? एंटीबायोटिक है। तो इसलिए इसका विकल्प हो, इसका सही आंसर होगा ई, यानी उपरोक्त में से एक से अधिक।
तो अच्छा, एंटीबायोटिक क्या होता है, इसमें मतलब इसको यूज क्यों करते हैं? तो एंटीबायोटिक का यूज होता है बैक्टीरिया जनित रोगों के उपचार के लिए, मतलब जो रोग बैक्टीरिया के कारण हुआ है उसके उपचार के लिए हम एंटीबायोटिक का प्रयोग करते हैं और उसी एंटीबायोटिक का उदाहरण है पेनिसिलिन और सल्फाडायाजीन। अच्छा, एस्पिरिन और पैरासीटामोल क्या है? तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में रिसर्च करके गूगल से कि एस्पिरिन और पैरासीटामोल क्या है। नहीं भी अगर पता है तो आप सिर्फ लिख देंगे ना एस्पिरिन, तो मैं आपको वहीं पर आंसर दूंगा, कमेंट करके लिखिएगा। वही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है कि एंटीबायोटिक का उपयोग बैक्टीरिया जनित रोगों के उपचार के लिए किया जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? तो उपलब्ध विकल्पों में से जो चावल है विकल्प सी, ये कार्बोहाइड्रेट होता है। कहते हैं कि 100 ग्राम अगर हम पके हुए चावल को लेते हैं तो 25.5 ग्राम उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है। तो ये तो इसके बारे में फैक्ट हो गया। अच्छा, एक यहाँ पर है कार्बोहाइड्रेट है, आंसर तो हो ही गया चावल। थोड़ा कार्बोहाइड्रेट से संबंधित एक दो बात जान लेते हैं। अभी हमने पढ़ा था कि कार्बोहाइड्रेट क्या है, ग्लूकोज भी कार्बोहाइड्रेट का एक स्वरूप होता है, तो याद रखना है कार्बोहाइड्रेट का स्वरूप ग्लूकोज होता है। अच्छा, दो महत्वपूर्ण फैक्ट है कार्बोहाइड्रेट से संबंधित, जैसे पौधे कार्बोहाइड्रेट कैसे रखते हैं, तो स्टार्च के रूप में रखते हैं। जंतु कार्बोहाइड्रेट को कैसे रखते हैं, तो ग्लाइकोजन के रूप में रखते हैं। क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट होता है, तो उसमें से जो विकल्प रहेगा स्टार्च के रूप में उसी को चुनेंगे। चाहे क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि जंतु में कार्बोहाइड्रेट होता है, तो अगर ऑप्शन रहेगा स्टार्च के रूप में और ग्लाइकोजन के रूप में या फिर और कुछ बनाया रहेगा, तो वहाँ पर हम चुनेंगे कि जंतु में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट होता है। तो याद रखना है इसको। नेक्स्ट, तो इसमें तीन पॉइंट हो गया कि 100 ग्राम में 25.5 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोज भी कार्बोहाइड्रेट का रूप ही होता है, दो फैक्ट। तीसरा फैक्ट कि जंतु में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में होता है और पौधों में कार्बोहाइड्रेट स्टार्च के रूप में होता है। नेक्स्ट, कीट संवर्धन क्या है? तो कीटों के वृद्धि का विज्ञान ही कीट संवर्धन कहलाता है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। उदाहरण के लिए केचुआ, तो केचुओं को बढ़ाना यानी कीट का संवर्धन करना, तो इसी के विज्ञान के बारे में जाना जाता है उसे कीट संवर्धन कहते हैं। अच्छा, जब कीट संवर्धन पढ़ रहे हैं तो एक शब्द याद आना चाहिए, एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी में क्या करते हैं हम? स्टडी करते हैं, कीट पतंगों का स्टडी करते हैं, तो एंटोमोलॉजी ये शब्द तो ऐसे आ सकता है, एंटोमोलॉजी का संबंध है तो उसमें से जहाँ लिखा रहेगा कीट पतंगों का स्टडी यानी कीट पतंगों का अध्ययन, वही आंसर हो जाएगा। केचुआ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। केचुआ का मैंने उदाहरण दिया था यहाँ पे, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, तो कीट वृद्धि जैसे कि केचुआ की वृद्धि, तो इसे कीट संवर्धन कहते हैं। केचुआ दरअसल किसानों का मित्र कहा जाता है और भूमि की आंत भी कहा जाता है। तो दो शब्द याद रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है, किसानों का मित्र निम्नलिखित में से है तो केचुआ, या भूमि की आंत है तो भूमि की आंत भी केचुआ ही होता है।
अच्छा, केचुआ केचुआ खाद के बारे में जब हम पढ़ते हैं या केचुआ खाद का बारे में अध्ययन करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? उसको बर्मी कल्चर कहते हैं। तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि बर्मी कल्चर का अध्ययन, बर्मी कल्चर किससे संबंधित है? तो केचुआ खाद या बर्मी कंपोस्ट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? तो जेनेटिक्स दरअसल अनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन होता है, तो इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, जेनेटिक इंजीनियरिंग में फिर क्या होता है? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग कृत्रिम जीन्स यानी आर्टिफिशियल जीन्स अगर बनाना हो तो उसमें वो जेनेटिक इंजीनियरिंग लगता है, या फिर जीन्स का स्थानांतरण करना हो, एक जीन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाना हो जीन को, तो हम जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू ही ऐसा करते हैं। तो ध्यान रखना है, जेनेटिक्स का मतलब अनुवांशिकता या विचरण, और जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल जीन्स का निर्माण करते हैं और उसका स्थानांतरण यानी कि ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं है? तो ध्यान रखना है, नहीं वाला में भी फंसता है आदमी। तो सेब जो है वो सच्चा फल नहीं है, मतलब कि ट्रू फ्रूट नहीं है ये। बाकी जो अंगूर है, खजूर है, आलू बुखारा है, ये तीनों क्या है? सच्चा फल है, यानी कि सत्य फल है, एक तरीके से ट्रू फ्रूट है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, सच्चा फल नहीं है इसमें से सेब तो है ही, काजू भी आ सकता है, नाशपाती भी आ सकता है, तो ये तीनों जो है ये सच्चा फल नहीं है। अच्छा, इसी क्वेश्चन को अगर ऐसे पूछ देता कि इसमें से कौन सच्चा फल है, तो अंगूर, खजूर और आलू बुखारा तीनों है, इसलिए इसका विकल्प ए हो जाता, ई हो जाता। लेकिन अभी पूछा है सच्चा फल नहीं है। वैसे इसे सच्चा फल क्यों नहीं है, मतलब क्यों ऐसा कहते हैं कि ये सच्चा फल नहीं है? तो देखिए इसके व्याख्या में लिखा हुआ है कि जब फल के निर्माण में अंडाशय यानी कि ओवरी के अलावा कुछ अन्य भाग भी शामिल हो, अंडाशय के अलावा और कोई और भाग भी शामिल हो जाता है फल के निर्माण में, तो ऐसे फल को असत्य फल यानी फॉल्स फ्रूट कहते हैं, जैसे कि सेब, काजू और नाशपाती। नेक्स्ट क्वेश्चन, लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होते हैं? तो लौंग शुष्क जो पुष्प कली है उससे प्राप्त होता है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, हम लौंग के बारे में एक दो फैक्ट और क्या जानते हैं पूर्व ज्ञान। लौंग से ही यूजेनॉल का तेल मिलता है। यूजेनॉल का तेल जो होता है वो दांत दर्द जब होता है तो उसके निवारक के रूप में हम यूज करते हैं यूजेनॉल के तेल का। अच्छा, इसमें वही लिखा हुआ एक फैक्ट है, यूजेनिया कैरियोफाइलेटा, फिर से बोलता हूँ, यूजेनिया कैरोफाई कैरियोफाइलेटा नामक मध्यम कद वाले सदाबहार वृक्ष की सूखी हुई पुष्प कलिका है। तो देखिए यहाँ पर एक फैक्ट महत्वपूर्ण है कि अगर ऐसे क्वेश्चन ऐसे पूछे कि लौंग पौधे कैसा वृक्ष होता है, तो सदाबहार वृक्ष होता है, ध्यान रखना है। और लौंग जो होता है सूखी हुई पुष्प कलिका होती है, यानी पुष्प की कली होती है। फिर से देखिए लौंग से ही क्वेश्चन है, लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो फूल की कली से, यानी पुष्प की कली से। अभी हमने देखा कि सूखी जो पुष्प की कली होती है उसी से लौंग प्राप्त किया जाता है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर है।
अच्छा, अभी हम ये भी हमने भी देखा था कि दांत के दर्द निवारक के रूप में हम या फिर भोज्य पदार्थ के रूप में हम यूज करते हैं इसका, किसका? लौंग का। लौंग को अंग्रेजी में क्लोव्स कहते हैं। अच्छा, इसका वनस्पतिक नाम क्या है? तो साइजीजियम एरोमेटिकम नाम है। किसका? लौंग का। तो साइजीजियम एरोमेटिकम नाम है लौंग का, वनस्पतिक वनस्पतिक नाम है इसका। इसका जन्म स्थान इंडोनेशिया को माना जाता है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट है कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि लौंग कहाँ का, ये मतलब कहाँ का है, तो ये इंडोनेशिया का है एक तरीके से। और सदाबहार वृक्ष है तो देख ही लिया। अगर इसके पौधे को आप देखेंगे तो आप ऐसा महसूस करेंगे 10 से 20 मीटर के बीच की ही इसकी ऊंचाई होती है और इसकी पत्तियां अंडाकार होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अदरक तना है जड़ नहीं, क्योंकि क्योंकि इसमें नोड और इंटरनोड्स होते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, अदरक इसीलिए तना होता है, मतलब अदरक को इसलिए हम तना यानी स्टेम कहते हैं क्योंकि इसमें नोड और इंटरनोड्स होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि नोड्स एवं इंटरनोड्स का उपस्थित होना तने का विशेष लक्षण है। मतलब जो भी तना होगा वहाँ नोड्स और इंटरनोड्स होगा ही होगा। तो इसलिए अदरक में भी होता है, इसलिए इसको अदरक को भी हम स्टेम्स कहते हैं, यानी कि तना कहते हैं। अच्छा, क्वेश्चन पता है, ऐसे ऐसे भी अगर पूछा जाए कि अदरक का हम क्या खाते हैं, तो अदरक का हम तना खाते हैं, तो यही इसका आंसर होता है। अच्छा, आपके लिए मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आलू का हम क्या खाते हैं, कौन सा भाग आलू का खाते हैं? इसका इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में 10 क्वेश्चन को ही हम रखते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, छोटा छोटा वीडियो रखेंगे। नमस्कार दोस्तों, तो हम BPSC में आए हुए विगत वर्षों के जीव विज्ञान के प्रश्नों का अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर टेन तक हो चुका है, इलेवन से देखते हैं। पादप कली है, तो पादप कली एक भ्रूणीय टहनी है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। कली क्या होता है? तो अविकसित सूट को हम कली या कलिका कहते हैं। सूट का मतलब ये हुआ कि पौधे जो होते हैं, पौधे का कुछ भाग ज़मीन से ऊपर होता है और कुछ भाग पौधे पौधे का ज़मीन से नीचे होता है। तो जो भाग ज़मीन से नीचे होता है उसे रूट सिस्टम कहते हैं और जो भाग ज़मीन से ऊपर होता है उसे सूट सिस्टम कहते हैं। तो इस दृष्टि से कली को हम सूट सिस्टम का पार्ट कहते हैं, मतलब कि ये ऊपर वाला पार्ट होता है। व्याख्या देखते हैं, थोड़ा और स्पष्टीकरण होगा क्योंकि इसमें उदाहरण है। वनस्पति विज्ञान में किसी अविकसित प्रारोह, जिसको अंग्रेजी में इम्ब्रायोनिक सूट को मतलब इन इम्ब्रायोनिक सूट कहते हैं, तो अविकसित प्रारोह को कली या कलिका कहते हैं, या किसी पत्ती के कक्ष पर या तने के अंतिम छोर पर उत्पन्न होते हैं। तो मतलब ये हुआ कि हमें अगर हमें कली ढूंढना हो तो पत्ते के कक्ष पर या फिर तने के अंतिम छोर पर हमें मिलेगा। नेक्स्ट क्या है, वैसे कुल मिलाकर यह ये याद रखना कि कली जो होता है एक तरीके से एक भ्रूणीय टहनी होता है और दूसरा पॉइंट ये अविकसित सूट होता है, मतलब कि सूट सिस्टम का पार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं? तो जो पौधा नमक युक्त मिट्टी में उगेगा उसे हम हेलोफाइट कहते हैं। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। कभी कभी क्वेश्चन ये भी बनता है कि वैसे पौधे जो बिना मिट्टी के सिर्फ जल में उगते हैं या बढ़ते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? तो इसी में से एक आंसर है, आपको बताना है। चलिए मैं ही बताता हूँ, हाइड्रोफाइट कहते हैं उसको।
अच्छा, एक खास बात यह है कि हेलोफाइट को हिंदी में लवण मृदोद्भिद भी कहते हैं। मतलब ये हुआ कि जो पौधा नमक युक्त मिट्टी में मतलब बढ़ता है उसे हम हेलोफाइट या हिंदी में लवण मृदोद्भिद कहते हैं, और जो बिना मिट्टी का उगे उसे हम हाइड्रोफाइट कहते हैं। नेक्स्ट, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ, यहाँ पर ग्राम लिखा हुआ है तो ये ग्राफ होता है शायद। तो इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ यानी ईईजी निम्न में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है? तो ये मस्तिष्क की निगरानी के लिए ईईजी उपयोग उपयोग होता है। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछ, पूछा गया है कि मस्तिष्क की बीमारी की पहचान कौन करता है, तो इसका आंसर भी होगा ईईजी, यानी कि इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ करता है मस्तिष्क की बीमारी की पहचान। नेक्स्ट क्वेश्चन, मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण है। तो इंफ्रारेड जो विकिरण होता है वही मांसपेशियों के दर्द के उपचार में प्रयोग किया जाता है। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन ये भी आता है कि अत्यधिक व्यायाम करने के कारण मांसपेशियों में दर्द उत्पन्न हो जाता है, तो किस चीज़ के कारण दर्द, दर्द उत्पन्न होता है? तो लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है। ज़्यादा हम जर, मतलब जितनी क्षमता है उससे ज़्यादा मांसपेशियों से कार्य कराएंगे तो वो वहाँ पर लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है, इसलिए हमें ऐंठन या दर्द महसूस होता है। नेक्स्ट देखते हैं, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है। तो जीवों में जो विविधता यानी डाइवर्सिटी ज़्यादा होती है तो ये उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन के कारण होता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। थोड़ा सा व्याख्या देखते हैं, फिर एक एक्स्ट्रा पॉइंट पर बात करेंगे। लिखा हुआ है, वैज्ञानिकों का वह समूह जिसने प्रकृतिवाद के सिद्धांत को आधुनिक रूप दिया उसे नव डार्विनवादी कहते हैं। ऐसा क्यों बता रहा है? क्योंकि आगे नव डार्विनवादियों के लिहा मतलब हवाले से कुछ कहना चाहता है। कारण नव डार्विनवादियों के अनुसार जीनों में साधारण परिवर्तन के उपरांत नए जीव बनते हैं जिससे उनमें विभिन्नताएं बढ़ जाती हैं। मतलब ये हुआ कि हमने पहला क्वेश्चन में पढ़ा था ना कि चार्ल्स डार्विन ने सिद्धांत दिया था the theory of natural selection, तो उसको डार्विनवाद का सिद्धांत भी कहते हैं या वरण का सिद्धांत भी कहते हैं। उस चार्ल्स डार्विन के बाद जो इस तरह का सिद्धांत जैव विकास से संबंधित सिद्धांत दिए तो वो नव डार्विनवादी कहलाए। और वही उन्होंने ही ये बात कहा कि जीन में साधारण परिवर्तन के उपरांत नए जीव बनते हैं जिससे उनमें विभिन्नताएं बढ़ती है और अंततः क्या होता है, इन परिवर्तनों को उत्परिवर्तन कहते हैं। और ये परिवर्तन स्पष्टता वंशगत होने के साथ साथ पीढ़ियों में वरण द्वारा नई जातियों की उत्पत्ति होती है। मतलब कि वही धीरे धीरे परिवर्तित होते होते नई प्रजाति में बदल जाते हैं। तो ये डार्विन के बाद वाले लोगों ने जो सिद्धांत दिया उससे ही निकल करके आया। खैर, तो हमने तो ये देख लिया कि जीव में अत्यधिक विविधता उत्परिवर्तन के कारण होता है, लेकिन उत्परिवर्तन का सिद्धांत दरअसल किसने दिया? तो ह्यूगो डी ब्रीज ने उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया था। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी the theory of mutation, the mutation theory. तो म्यूटेशन, म्यूटेशन थ्योरी में ही उत्परिवर्तन का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ह्यूगो डी ब्रीज ने। तो दो पॉइंट मुख्य रूप से था, बाकी तो समझने वाली बात थी।
नेक्स्ट है, मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो लैंगिक जनन पर मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत आधारित है, विकल्प सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, डीएनए की खोज किसने की? तो वैसे तो इसका आंसर ई है, उपयुक्त में से कोई नहीं। हालांकि कुछ मतलब जैसे कहीं कहीं पर आंसर ये दिया हुआ है कि जेम्स वाटसन एवं फ्रांसिस क्रिक ने डीएनए की खोज की थी, लेकिन ऐसा नहीं है, ये इस व्याख्या से स्पष्ट होता है। हम पढ़ते हैं इसको। यह एक गलत धारणा है कि doctor James Watson, doctor Francis Crick, M H F Wilkins तथा फ्रैंकलिन नामक वैज्ञानिकों ने डीएनए की खोज की थी। वस्तुतः इन वैज्ञानिकों ने एक्सरे विश्लेषण द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए की कुंडलीकार विन्यास प्रस्तुत किया था। मतलब ये हुआ कि ये चारों जो वैज्ञानिक हैं, James Watson, Francis Crick, M H F Wilkinson और फ्रैंकलिन, ये चारों ने सिर्फ और सिर्फ कुंडलीकार विन्यास प्रस्तुत किया था। वास्तव में डीएनए की पहचान सबसे पहले 1869 में हुई और किसने किया? तो स्विस यानी कि स्विस के मतलब स्विस देश के रसायन शास्त्री थे फ्रेडरिक मिस्चर। फ्रेडरिक मिस्चर ने ही सबसे पहले पहचान किया था डीएनए का, और उस समय लेकिन इन्होंने डीएनए को न्यूक्लिन कहा था। तो अभी डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है आप तो जान ही रहे होंगे, तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, मैं इंतजार करूंगा। और ये स्विस जो शब्द है, स्विस मतलब शायद स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिकों को बोलते होंगे शायद स्विस। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18, कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? तो कोशिकाओं में जो जीव कोशिकाओं में जो अनुवांशिक लक्षण का जो निर्धारण करता है या नियंत्रण करता है वो डीएनए करता है, क्योंकि डीएनए में ही सारी चीज़ें दर्ज होती है, उसी के अनुसार से अनुवांशिक लक्षण तय होते हैं। अच्छा, इसका आंसर तो डी हो गया, लेकिन हमने अभी क्या पढ़ा था, डीएनए की वास्तव में पहचान किसने की थी? तो फ्रेडरिक मिस्चर ने की थी, जो एक स्विस रसायन शास्त्री थे। 1869 में फ्रेडरिक मिस्चर ने इसका डीएनए का नामकरण, हालांकि डीएनए उस समय नहीं बोला, उन्होंने न्यूक्लिन बोला था। तो ये पुनर्स्मरण हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है। तो यकृत और मांसपेशियों में जो ऊर्जा जमा होती है वो ग्लाइकोजन के रूप में जमा होती है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, यकृत से मुझे याद आया कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, अगर ऐसा पूछे तो उसका आंसर भी यकृत होगा। और जो पिछला वीडियो हमने देखा था उसमें हमने ये देखा था कि जो जंतु होते हैं, जंतु जंतु कार्बोहाइड्रेट को अपने अंदर जो संचय करते हैं वो ग्लाइकोजन के रूप में ही संचय करते हैं। और अभी इस क्वेश्चन में था ऊर्जा जमा होती है, तो वही ऊर्जा जमा होती है ग्लाइकोजन के रूप में, और कार्बोहाइड्रेट तो ऊर्जा ही रहता है। इसलिए पिछले वीडियो में था कि जंतु में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में रहता है। अच्छा, पौधों में किस किसके रूप में रहता है, तो आप इसका आंसर दीजिएगा। वैसे स्लाइड आपने देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा आंसर।
देखिए व्याख्या भी थोड़ा देख लेते हैं। लिखा हुआ है शरीर की कोशिकाओं को कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो हाँ होती है। यह ऊर्जा शुगर, वसा, प्रोटीन की रासायनिक क्रियाओं से प्राप्त होती है, एकदम सही है। शुगर शरीर में ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाती है जो एक सरल शर्करा है। यह अवशोषित होकर रक्त से विभिन्न अंगों, ऊतकों में पहुंच जाती है, तो अंग और ऊतक में पहुंच जाता है। यकृत मांसपेश यकृत या फिर मांसपेशियों में मुख्यतः ग्लूकोज या फिर ऊर्जा ग्लाइकोजन के रूप में रहता है। तो वही कुल मिला के बात है। तो यहाँ पर चार पॉइंट निकला कुल मिलाकर के इस क्वेश्चन से कि यकृत के बारे में, तो सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है और यकृत या मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होता है, और किस रूप में जमा होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में जमा होता है। और पिछले वीडियो का दो फैक्ट, फैक्ट हमने याद किया कि जंतु में कार्बोहाइड्रेट जो रहता है यानी ऊर्जा जो रहता है ग्लाइकोजन के रूप में रहता है और पौधों में स्टार्च के रूप में रहता है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में होता है, तो मानव शरीर में लगभग सत्तर प्रतिशत पानी होता है, विकल्प ए इसका सही आंसर है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, तो हम BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में हमने 20 प्रश्न देख लिया है, 21 से देखते हैं। विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होता है, तो विटामिन के रक्त के थक्के बनाने में प्रभावित होता है, विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, विटामिन के से याद आना चाहिए कि इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्यूलोन होता है। फिलोक्यूलोन, मैं फिर से बोलता हूँ, फिलोक्यूनोन, क्यूलोन, फिलोक्यूलोन होता है रासायनिक नाम किसका, विटामिन के का। और इसकी कमी से शरीर, शरीर में कटने फटने से रक्त का थक्का नहीं जमता है, इसके कारण शरीर, शरीर से ज़्यादा रक्त प्रवाह हो जाएगा तो हमारी मृत्यु की संभावना बढ़ जाएगी। यही कारण है कि जिसमें विटामिन के की कमी होती है तो डॉक्टर उसे ऑपरेशन आसानी से करने में मना मना करते हैं, मतलब कि दिक्कत होता है ऑपरेशन होने में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रतिस्कंदक विषों के प्रतिविष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? समझ में आया? ये थोड़ा सा मतलब बहुत ही ऐसा लाइन जटिल सा सेंटेंस बनाया है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, ध्यान से देखने से पता चल जाएगा कि ये वही पूछ रहा है, रक्त के थक्का से संबंधित बात पूछ रहा है। तो विटामिन के की कमी के कारण रक्त की थक्का नहीं जमता है, मतलब इसका आंसर विकल्प डी है। तो प्रतिविष प्रतिकारक के रूप में जो प्रयोग होता है विटामिन के का होता है। अब देखते हैं, अच्छा अभी हमने बात कर लिया था कि विटामिन के का जो रासायनिक नाम होता है वो क्या होता है, फिलोक्यूलोन होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपके लिए है, आप बताइए मुझे कि विटामिन के जल में घुलनशील है या वसा में, आप कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विटामिन को ऑर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं? तो देखिए कैल्सीफेरॉल तो कहते हैं विटामिन डी को, लेकिन यहाँ पर ऑर्गोकैल्सीफेरॉल लिखा हुआ है और डी से संबंधित दो दो ऑप्शन है, तो एलिमिनेट करना तब मतलब एलिमिनेट करना संभव नहीं है, बस हमें याद ही होना चाहिए। तो विटामिन डी टू को ऑर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं।
याद रखना है, कैल्सीफेरॉल के पहले ऑर्गो लग गया तो विटामिन डी टू। तो विटामिन डी थ्री का रासायनिक नाम क्या होता है? वैसे इसका आंसर तो ए हो गया। तो विटामिन डी थ्री का रासायनिक नाम होता है कोली कैल्सीफेरॉल। तो थ्री जब रहेगा विटामिन डी थ्री तो कोली लगा देना है कैल्सीफेरॉल से पहले, और डी टू है तो ऑर्गो लगा देना है। तो बस यही इसमें है। ऑब्जर्वेशन थोड़ा सा अच्छे से ध्यान से देखना होगा तब जाके याद रह जाएगा ये। अच्छा, विटामिन डी टू और विटामिन डी जो है इसकी अगर कमी हो जाए हमारे शरीर में, तो मतलब विशेष रूप से बच्चों के शरीर में अगर विटामिन डी की कमी हो जाती है तो उस, उसे सूखा रोग हो जाता है। सूखे रोग को ही रिकेट्स कहते हैं। तो ये पॉइंट भी महत्वपूर्ण है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो मानव शरीर में विटामिन ए यकृत में भंडारित होता है। विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। जब हम विटामिन ए सॉरी यकृत के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो हमें कुछ पॉइंट याद आने चाहिए। जैसे सबसे पहला पॉइंट जो है सबसे महत्वपूर्ण, सबसे बड़ी ग्रंथि अगर शरीर का कोई होता है तो यकृत होता है। अच्छा, अभी हमने पढ़ा कि रक्त का थक्का जो है वो विटामिन के के कारण जमता है, और विटामिन डी टू का क्या होता है रासायनिक नाम? विटामिन डी टू का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल के पहले कुछ लगाना होता है, क्या? ऑर्गो कैल्सीफेरॉल, और डी थ्री का कोली कैल्सीफेरॉल। तो ये पॉइंट है इसमें। अच्छा, इसकी कमी से कौन सा रोग हो जाता है? सूखा रोग, जिसे रिकेट्स रोग कहते हैं, बच्चों में ये हो जाता है। अच्छा, विटामिन ए यहाँ पर एक पॉइंट था, तो विटामिन ए के बारे में जब बात कर रहे हैं तो दो तीन पॉइंट इसके बारे में भी याद आना चाहिए। जैसे पहला पॉइंट तो यही हो गया कि यकृत में विटामिन ए का भंडार होता है, मतलब भंडारित होता है, एक तरीके से संचय होता है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम जो है वो रेटिनॉल होता है, और इसकी कमी से शरीर में रतौंधी की समस्या हो जाती है, रतौंधी वाली बीमारी हो जाती है। और ये एक तरह से संक्रमण रोधी विटामिन भी है, मतलब संक्रमण से बचाता भी है। क्या खाएंगे तो हमें विटामिन ए मिलेगा? दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, गाजर इत्यादि खाने से विटामिन ए की प्राप्ति हमें होगी। अच्छा, एक बात जो है वो ये है कि विटामिन से क्वेश्चन सामान्य रूप से चार ही तरह से बनते हैं। एक तो ये उसका स्रोत क्या है, दूसरा उसकी कमी से कौन से रोग होते हैं, तीसरा वो वसा में घुलनशील है, जल में घुलनशील है, और चौथा रासायनिक नाम उसका क्या है। तो इन चारों पर जरूर फोकस करना चाहिए हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें जो सही सुमेलित है पहले उसे देख लेते हैं, सही नहीं जो है बाद में देखेंगे। जैसे रेटिनॉल जिसका जो विटामिन ए का रासायनिक नाम है, उसकी वो उसके कारण जीरोप्थैल्मिया हो जाती है, मतलब उसके कमी के कारण। साइनोकोबालामिन जो विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है, इसकी कमी के कारण रक्ताल्पता यानी रक्त की कमी हो जाती है। ऑर्गोकैल्सीफेरॉल जो विटामिन डी टू का रासायनिक नाम है, इसके कारण रिकेट्स यानी कि सूखा रोग होता है जो बच्चों में होता है। अच्छा, बी जो है वो सही सुमेलित नहीं है, क्यों? क्योंकि टो, टोकोफेरॉल के सामने बेरी बेरी रोग लिखा हुआ है, जबकि बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन यानी कि थायमीन के कमी के कारण हो जाता है। और टोकोफेरॉल के बारे में ये है कि इस ये विटामिन ई का रासायनिक नाम है।
तो ये कुछ बातें थी फैक्चुअल। अब नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा रासायनिक नाम फिर से देख लेते हैं। जैसे रेटिनॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम है, साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है, कोलीकैल्सीफेरॉल विटामिन डी थ्री का और ऑर्गोकैल्सीफेरॉल विटामिन डी टू का। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन होता है और विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस युग्म में सही सुमेल नहीं है? तो देखिए वैसे तो इसमें सारा सही सुमेल है तो इसका आंसर ई हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। लेकिन इसमें एक ऑप्शन ऐसा बना हुआ है जो बहुत ही कंफ्यूजिंग है। कैसे देखते हैं, नीचे से देखते हैं। जैसे विटामिन के अल्फा अल्फा से हमें प्राप्त होता है और विटामिन ई गेहूं के अंकुर तेल से प्राप्त होता है और विटामिन डी सनलाइट से तो प्राप्त होता ही है, कॉड यकृत तेल से भी प्राप्त होता है। जबकि विकल्प ए में जो लिखा हुआ है विटामिन बी वन संतरा, मतलब संतरा से विटामिन बी वन की प्राप्ति होती है। देखिए सामान्यतः हम लोग ये पढ़ते हैं कि संतरा से विटामिन सी की प्राप्ति होती है, लेकिन विटामिन बी वन की भी प्राप्ति हमें संतरे से अल्प मात्रा में ही सही लेकिन होती है, इसलिए सारे सही हैं तो उपरोक्त में से कोई नहीं, ई नंबर ऑप्शन इसका सही हो गया। अब थोड़ा सा अभी हमने देखा था विटामिन के का रासायनिक नाम, तो क्या होता है विटामिन के का रासायनिक नाम? फिलोक्विनोन होता है, रिवीजन हो गया। विटामिन ई का हमने अभी रासायनिक नाम देखा था तो टोकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है। विटामिन डी में अभी हमने विटामिन डी का मैंने बताया कोली कैल्स ये कैल्सीफेरॉल होता है, लेकिन अगर कोली पहले लग जाए तो vitamin B three D three और ऑर्गो लग जाए तो विटामिन डी टू, ध्यान रखना है। अब विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इसमें वही लिखा हुआ है, यद्यपि संतरा विटामिन सी का प्रमुख स्रोत है तथापि इसमें विटामिन बी वन भी बहुत कम मात्रा में प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट होता है। और अभी हमने पढ़ा विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या होता है, साइनोकोबालामिन। वैसे कोबाल्ट क्या है, तो कोबाल्ट एक खनिज लवण होता है, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व की अगर कमी हो जाए हमारे शरीर में तो हमारा जो ग्रोथ है यानी वृद्धि है वो प्रभावित होगा। साथ ही साथ जो हमारी तंत्रिका तंत्र होती है यानी नर्वस सिस्टम, उसकी कार्यकी यानी कि फिजियोलॉजी भी प्रभावित होगा नकारात्मक तरीके से। अच्छा, क्या खाएंगे तो हमें विटामिन बी ट्वेल्व मिलेगा? तो मांस खाएंगे, मछली खाएंगे, यकृत खाएंगे, दूध खाएंगे, पनीर खाएंगे इत्यादि। तो शाकाहारी मांसाहारी दोनों है, जिसको जो खाना है खा सकता है। अभी नेक्स्ट देखते हैं, एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप होता है, परिमाप मात्रा को कहते हैं। तो स्वस्थ वयस्क मनुष्य अगर है तो उसमें पाँच से छः लीटर तक रक्त रहेगा, ठीक है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, वैसे ये पाँच से छः लीटर को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि स्वस्थ वयस्क मनुष्य में उसके भार का एक बटे तेरहवां भाग मतलब रहेगा रक्त की कुल मात्रा, या फिर प्रतिशत में सात से आठ परसेंट तक रक्त की मात्रा रह सकती है मनुष्य के भार के हिसाब से। अच्छा, रक्त के बारे में जब बात कर रहे हैं तो एक पॉइंट और याद आना चाहिए कि रक्त क्या होता है, तरल संयोजी ऊतक होता है। दूसरा पॉइंट, रक्त दाब मापक यंत्र क्या होता है, मतलब रक्त रक्त के दाब को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, तो स्फिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर।
मनुष्य का वैसे एवरेज रक्तदाब क्या होता है? तो 120 बटे अस्सी एच जी जो होता है वो मनुष्य का औसत रक्तदाब होता है। नेक्स्ट देखते हैं, इनमें से रक्तदाब का मापक यंत्र कौन सा है? तो अभी हमने देखा कि स्फिग्मोमैनोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा रक्तदाब मापते हैं। अच्छा, दो चार पॉइंट और देख लेते हैं। जैसे मनुष्य का एवरेज रक्तचाप कितना होता है? 120 बाई एट्टी मिली एच जी होता है। स्वस्थ वयस्क मनुष्य में रक्त कितना होता है? तो पाँच से छः लीटर अभी हमने देखा था। और या फिर ऐसे भी कह सकते हैं उसके शरीर के भार का एक बटे तेरहवां भाग, या प्रतिशत में कहना हो तो सात से आठ परसेंट उसके भार का, ठीक है। अच्छा, एक इसमें कंसेप्ट वाली बात है, बात है इसकी व्याख्या में। जैसे एवरेज रक्तचाप तो हमने जान लिया कि एक सौ बीस बटे अस्सी मिली एच जी होता है, लेकिन एक सौ बीस और अस्सी है क्या इसमें? तो देखिए, धमनियों में रक्तदाब की दो अवस्थाएं होती है। एक होता है प्रकुंचन दाब, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर, और एक होता है प्रसारण दाब, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। तो जो प्रकुंचन दाब यानी सिस्टोलिक प्रेशर होता है वो 120 एच मिली एच जी होता है, समझ में आया जो पहले लिखा हुआ है। और जो नीचे में 80 लिखा रहता है वो दरअसल प्रकुंचन दाब यानी कि डायस्टोलिक प्रेशर जो होता है वो 80 मिली एच जी होता है। इसलिए हम बोलते हैं कि मनुष्य का एवरेज रक्तचाप 120 बटे अस्सी मिली एच जी होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, जो कि इस video का लास्ट क्वेश्चन होगा। वृक्क से प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह होता है, तो वृक्क बोलते हैं किडनी को, तो किडनी से एक मिनट में 1200 सीसी रक्त प्रवाह होता है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। और जब हम किडनी की बात कर रहे हैं तो दो तीन फैक्ट याद आने चाहिए। जैसे किडनी की कार्यात्मक इकाई क्या होती है? नेफ्रॉन। जैसे शरीर की कार्यात्मक इकाई जो होती है, जो कोशि-, कोशिका होता है, उसी तरह से वृक्क की कार्यात्मक इकाई नेफ्रॉन होता है। और हमारे शरीर में एक जोड़ा नेफ्रॉन है, मतलब सॉरी नेफ्रॉन बोल रहा हूँ, एक जोड़ा वृक्क है, नहीं दो किडनी है हमारे अंदर, क्योंकि दो से एक जोड़ा बनता है। और इसका जो आकार होता है सेम के बीज के आकार का होता है। अच्छा, कार्य क्या होता है वृक्क का? तो विषाक्त पदार्थ को मूत्र के माध्यम से बाहर निकाल देना शरीर से, यही इसका कार्य होता है। एक दो पॉइंट और हमें याद आना चाहिए। जैसे अभी हमने देखा कि एक मिनट में 1200 सीसी रक्त प्रवाह करता है, एक तरीके से होता है कि किडनी में। रक्त की शुद्धि कितना करता है एक दिन में? तो 1500 लीटर रक्त की शुद्धि करता है एक दिन में, 1500 लीटर है। और एक दिन में मूत्र निर्माण भी डेढ़ लीटर कर देता है, यानी 1.5 लीटर। तो ये तीनों पॉइंट ध्यान रखना है। फिर से मैं बोल देता हूँ, प्रति मिनट रक्त प्रवाह 1200 सीसी, रक्त शुद्धि एक दिन में 1500 लीटर और मूत्र निर्माण एक दिन में डेढ़ लीटर। तो इस video में इतना ही। आपको अगर video अच्छा लग रहा हो, हेल्पिंग है, तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं, बस कारण ज़रूर बताइए ताकि और मैं आपकी सहायता कर सकूं। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। तो इस कड़ी में एक से लेकर के तीस तक के प्रश्नों को हमने देख लिया है। अब इस video में थर्टी वन से देखते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, इंसुलिन है। इंसुलिन दरअसल प्रोटीन होता है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर है प्रोटीन। अब इंसुलिन के बारे में हमारा पूर्व ज्ञान क्या है? तो सबसे पहला फैक्ट ये है कि इंसुलिन दरअसल हार्मोन होता है, यानी कि जंतु हार्मोन होता है। दूसरा ये कि स्रावित कहाँ से होता है, तो ये अग्न्याशय से स्रावित होता है।
थोड़ी और गहराई में जाएंगे तो अग्न्याशय में एक लैंगरहैंस की द्वीपिका होती है और उसमें उस द्वीपिका में कई सेल होते हैं, जैसे alpha cell, beta cell, gamma cell, तो उसी में और भी होते हैं। तो जो लैंगरहैंस की द्वीपिका में जो बीटा सेल होता है, मैं फिर से बोलता हूँ, बीटा सेल जो होता है उसी से इंसुलिन स्रावित होता है। तो इस लेकर के ये एक फैक्ट हो गया, मतलब एक लाइन में अगर बोले कि अग्न्याशय में लैंगरहैंस की द्वीपिका की बीटा सेल से इंसुलिन स्रावित होता है, ठीक है। तीसरा फैक्ट ये है कि इंसुलिन का शरीर में काम क्या होता है, तो जो ग्लूकोज होता है शरीर में, तो उसका जो उपापचय होता है, यानी कि जो मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है ग्लूकोज का, उसको नियंत्रित करने का काम शरीर में इंसुलिन करता है। और अगर इंसुलिन की कमी हो जाए शरीर में तो व्यक्ति को यानी कि इंसान को मधुमेह रोग हो जाता है, यानी कि डायबिटीज हो जाता है। और जब हम मधुमेह की बात कर रहे हैं तो हमें याद आना चाहिए कि विश्व मधुमेह दिवस 27 जून को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट्स थे। अच्छा, जब हम अग्न्याशय के बारे में बात कर ही रहे हैं तो एक दो फैक्ट उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो अग्न्याशय के बारे में सबसे आपने, आपको तो ये बात पता ही होगा कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो यकृत होती है। लेकिन दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्न्याशय, जिसको अंग्रेजी में पैंक्रियाज बोलते हैं, ये होती है। और शरीर की एकमात्र ऐसी ग्रंथि है अग्न्याशय यानी कि पैंक्रियाज, जो अंतः और बाह्य स्रावित दोनों तरीके से स्राव करती है हार्मोन का। तो अंतः और बाह्य स्रावित ग्रंथि, एकमात्र ग्रंथि अंतः और बाह्य स्रावित वाली अग्न्याशय है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट्स थे। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें भी वही व्याख्या में लिखा हुआ है, मैं एक बार पढ़ देता हूँ जल्दी जल्दी, तो शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा एक तरह से फिर से। इंसुलिन पैंक्रियाज अर्थात अग्न्याशय के अंतःस्रावी भाग लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं से स्रावित होने वाला एक जंतु हार्मोन है। रासायनिक संरचना की दृष्टि से यह एक सूक्ष्म पेप्टाइड यानी कि प्रोटीन है, जिसकी रचना इक्यावन यानी 51 अमीनो अम्लों से होती है। यह शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को नियंत्रित करता है। तो सब वही बात था, सिर्फ एक नया फैक्ट है इसमें कि इसकी रचना अमीनो अम्ल से होती है और 51 अमीनो अम्ल मिलकर के, अमीनो एसिड्स मिलकर के इंसुलिन का निर्माण करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? तो उपलब्ध विकल्प में से जो इंसुलिन है वो हार्मोन है, अभी हमने देखा। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया, इंसुलिन जंतु हार्मोन होता है। और इसके बारे में कई फैक्ट अभी हमने देखा है। नेक्स्ट 33, महिला सेक्स हार्मोन है। तो उपलब्ध विकल्प में से एस्ट्रोजन जो है ये महिला सेक्स हार्मोन है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो हो जाएगा। और इंसुलिन के बारे में तो अभी हमने आपने देखा था जो नीचे लिखा हुआ है, इंसुलिन क्या है, एक जंतु हार्मोन होता है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट, व्याख्या में भी वही लिखा हुआ, कुछ खास नहीं है जिससे क्वेश्चन बने। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दुग्ध का स्राव होने में भूमिका निभाता है? तो ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन होता है वही रिस्पॉन्सिबल होता है कि स्तन ग्रंथियों से दुग्ध का निष्कासन, मतलब दुग्ध का स्राव करने के लिए। तो इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आ, अच्छा, कुछ खास बात यह है, ग्वाले जो होते हैं ग्वाले, तो वो कृत्रिम तरीके से ऑक्सीटोसिन हार्मोन का यूज करते हैं ताकि ज़्यादा दूध दे गाय या फिर भैंस। तो ये कृत्रिम तरीके से भी ऑक्सीटोसिन का यूज होता है। एक तो ये हो गया।
अच्छा, नेक्स्ट बात यह है कि स्तन ग्रंथियों से तो दुग्ध स्रावन करने में ऑक्सीटोसिन अपनी भूमिका अदा तो करता ही है, एक लक्ष्य इसका और होता है, जनन के बाद जो गर्भाशय होता है तो गर्भाशय को सामान्य अवस्था में लाने के लिए भी ऑक्सीटोसिन ही रिस्पॉन्सिबल होता है। तो दो इसके लक्ष्य होते हैं, दो इसके काम होते हैं, शिशु दूधपान हेतु अधिक दूध बनाने में और जनन के बाद गर्भाशय की सामान्य अवस्था में लाने में। और इसी ऑक्सीटोसिन हार्मोन को कृत्रिम रूप से ग्वाले अब दो जो दुधारू पशु होते हैं उनके, उनसे ज़्यादा दूध लेने के लिए करते हैं, ठीक है। और अभी हमने देखा था महिला सेक्स हार्मोन्स किसको बोलते हैं, तो एस्ट्रोजन को बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें भी सारी बातें वही है, कुछ विशेष नहीं है, मैंने पहले ही नोट कर लिया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? तो थायरॉक्सिन जो होता है इसमें आयोडीन मिली होती है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, कभी कभी ये भी क्वेश्चन बनता है, तो आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, तो ये भी फैक्ट याद रखना है। अच्छा, इसका स्राव कहाँ से होता है, थायरॉक्सिन ग्रंथ, थायरॉक्सिन हार्मोन का, तो थायरॉक्सिन हार्मोन का स्राव जो होता है, इसका जो निष्कासन होता है वो थायराइड ग्रंथि से होता है। तो ये दो एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिल गए। नेक्स्ट, अच्छा, घेघा रोग को अंग्रेजी में ग्वाइटर रोग भी कहते हैं, तो कभी-कभी ऑप्शन में हिंदी वाला शब्द को छोड़कर अंग्रेजी में रहेगा, तो वो भी जानना जरूरी है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण उपलब्ध विकल्प में से क्लोरोप्लास्ट में होता है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया, ठीक है। अच्छा, ये जो प्रकाश संश्लेषण होता है ये दरअसल एक प्रकार का जैव रासायनिक क्रिया होता है, तो ये भी एक फैक्ट है कि प्रकाश संश्लेषण क्लोरोप्लास्ट में होता है और प्रकाश संश्लेषण एक प्रकार का जैव रासायनिक क्रिया होता है, ठीक है। और क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट में दरअसल क्लोरोफिल होता है, जिसको हिंदी में पर्णहरिम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद है, उपोत्पाद का मतलब बाई प्रोडक्ट क्या है, तो प्रकाश संश्लेषण जब होता है यानी फोटोसिंथेसिस की जब प्रोसेस होते हैं पेड़ पौधों में, तो उसका बाई प्रोडक्ट O2 निकलता है, यानी कि ऑक्सीजन निकलता है। इसीलिए कहते हैं कि पेड़ पौधा ज़्यादा लगाना चाहिए तो पर्यावरण में ऑक्सीजन की मात्रा और शुद्ध ऑक्सीजन की मात्रा हमेशा बनी रहेगी, जो कि जंतु प्राणी के लिए, जंतुओं के लिए जो मेन ऑक्सीजन की जरूरत होती है वो पूर्ति होती है। तो इसलिए करके प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद जो होता है वो O2 होता है। अच्छा, इससे संबंधित कुछ फैक्ट याद आ रहे हैं। पेड़ पौधे लगाने से ऑक्सीजन बढ़ेंगे, तो मतलब जंगल बढ़ेंगे तो ऑक्सीजन बढ़ेंगे, कुल मिला के बात ये हुआ। तो भारत सरकार की एक वन पॉलिसी है, यानी फॉरेस्ट पॉलिसी है 1988 का, उसके तहत भारत में कितने प्रतिशत भारत की भौगोलिक भूमि का वन के लिए लक्षित है, मतलब कि कितने परसेंट भौगोलिक भूमि के पर सरकार वन लगाना चाहती है, लक्ष्य क्या है, आपको पता है क्या? कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। नेक्स्ट, इसका पढ़ दूं क्या व्याख्या, पढ़ देता हूं। प्रकाश संश्लेषण वह क्रिया है जिसमें पौधों के हरे भाग सूर्य से प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण कर वायु से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड तथा मृदा से शोषित जल द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। तो कुल मिलाकर के कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से प्राप्त करती है, आ, मतलब पेड़ पौधे, तो ये करते हैं वायुमंडल से, ठीक है। और मृदा से क्या प्राप्त करते हैं, एच टू ओ यानी कि जल, और दोनों को मिला करके फिर आ, ये कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और उसके बाद ऑक्सीजन को अपना बाई प्रोडक्ट के रूप में फिर देते हैं पर्यावरण में। तो यही सारी खास बातें थी। एक दो फैक्ट आपको ये मिल गया कि अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि जल कहाँ से ग्रहण करते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पेड़ पौधे, तो जल ग्रहण करते हैं मृदा से, और कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से ग्रहण करते हैं, तो ये वायु से ग्रहण करते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड और जल के दोनों मिश्रण से कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं पेड़ पौधे, और ये ये प्रोसेस से बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन निकलता है। नेक्स्ट देखते हैं, सौर ऊर्जा यानी एटीपी में बदलती है, तो क्लोरोप्लास्ट जो होता है, क्लोरोप्लास्ट में ही सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। थोड़ा सा इसका व्याख्या भी देख लेते हैं। क्लोरोप्लास्ट में सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, वही लाइन है। क्लोरोप्लास्ट एक पादप कोशिकांग है, यानी कोशिका का अंग होता है, जिसमें पर्णहरित, जिसको क्लोरोफिल कहते हैं, नामक एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक यौगिक पाया जाता है। यह वर्णक पत्तों के हरे रंग का कारण है। तो कुल मिलाकर के इतना सारा नहीं, बस एक दो फैक्ट याद रखना है। क्लोरोप्लास्ट क्या है, तो पादप कोशिकांग है। अच्छा, उसके बाद जो वर्णक पत्ते होते हैं यानी पिगमेंट वाले, वो हरे रंग का होता है, जिसका कारण क्लोरोप्लास्ट ही होता है, तो ये तो पता ही होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका का शक्ति स्रोत है, तो कोशिका का शक्ति स्रोत यानी कि पावर हाउस जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो ये बात आपको पता होगा, तो इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। अच्छा, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी सबसे पहले, तो अल्टमैन ने खोज की थी, लेकिन उसका नामकरण इन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया उस समय नहीं किया था, उस समय इन्होंने उसको कहा था बायोब्लास्ट, तो बायोब्लास्ट कहा था अल्टमैन ने 1898 में, सॉरी 1890 में, 1890 में अल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की। बस फर्क इतना है कि उस समय माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया नहीं बायोब्लास्ट कहा जाता था। इसका नामकरण जो हुआ है ये बेंडा ने किया है नामकरण माइटोकॉन्ड्रिया के रूप में, फिर से बोलता हूँ नाम बेंडा, ठीक है। वही सारी चीज़ें हैं। पावर हाउस कोशिका का किसे कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को। अच्छा, क्यों कहते हैं वैसे पावर हाउस इसको, कोशिका मतलब माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का सेल का पावर हाउस क्यों कहते हैं? क्योंकि एक ग्लूकोज के टूटने से 36 एटीपी बनता है और 36 में से 34 एटीपी सिर्फ और सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया में बनता है, तो इसीलिए कहते हैं कि कोशिका का ये पावर हाउस है। कौन? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। नेक्स्ट, भ्रूण में, भ्रूण किसमें मिलता है? तो भ्रूण दरअसल बीज में मिलता है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। तो व्याख्या भी देख लेते हैं। पौधों में भ्रूण बीज में मिलता है, अंकुरण प्रक्रिया के फलस्वरूप भ्रूण बीज से बाहर आ जाता है। तो भ्रूण बीज से किस प्रक्रिया के द्वारा आता है? तो अंकुरण प्रक्रिया से आता है। ठीक है, इस वीडियो में दस ही प्रश्न रखते हैं, लास्ट में फिर मैं मास्टर वीडियो भी अपलोड करूंगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वही कि शेयर कर दीजिएगा, जो मेरे मोटिवेशन का कारण बनेगा और मैं नए नए और अच्छे वीडियो बनाऊंगा ज़्यादा रिसर्च करके। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। तो इस कड़ी में फोर्टी प्रश्न तक हमने देख लिया है, जिसमें हमने देखा था कि भ्रूण किसमें मिलता है, तो बीज में भ्रूण मिलता है और अंकुरण प्रक्रिया के फलस्वरूप ही भ्रूण से बीज बाहर आ जाता है। अब इकतालीस से देखते हैं, तो लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन प्रतिजैविक औषधि है। तो प्रतिजैविक शब्द तो आपको समझ में आए, आता ही होगा, इसको अंग्रेजी में एंटीबायोटिक बोलते हैं। तो एंटीबायोटिक औषधि इसमें से कौन है ये दरअसल पूछ रहा है। तो क्लोरैम्फेनिकॉल और सल्फागुआनिडीन, ये दोनों जो विकल्प बी और सी में दिया हुआ है, ये दोनों प्रतिजैविक औषधि है, यानी कि एंटीबायोटिक दवाएं हैं। तो इसलिए विकल्प इसका ई सही आंसर हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है, अब एक दो फैक्ट ये कि क्लोरैम्फेनिकॉल का हम यूज कब करते हैं, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन जब हो जाता है तो हम उसके उपचार में, यानी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के उपचार में क्लोरैम्फेनिकॉल एंटीबायोटिक औषधि का प्रयोग करते हैं। सल्फा गुआनिडीन का प्रयोग हम कब करते हैं, तो दरअसल सल्फा गुआनिडीन एक तरीके से जीवाणुरोधी एजेंट के रूप में कार्य करता है। तो विकल्प ये दूसरा फैक्ट इसमें जुड़ गया। देखिए व्याख्या में वही लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूं तो शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा। क्लोरैम्फेनिकॉल एक प्रतिजैविक औषधि है, यानी कि एंटीबायोटिक औषधि है, जिसका उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन के उपचार में किया जाता है। सल्फागुआनिडीन एक प्रकार का सल्फोनामाइड प्रतिजैविक यानी कि सल्फोनामाइड एंटीबायोटिक है, जो जीवाणुरोधी एजेंट यानी एंटीबैक्टीरियल एजेंट के रूप में कार्य करता है। तो यही सारी बातें थी और कुछ विशेष नहीं। नेक्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, टाइफाइड तथा कॉलरा विशिष्ट उदाहरण है। तो टाइफाइड और कॉलरा ये विशिष्ट उदाहरण जलजन्य रोग का है, यानी जल के कारण, जल में प्रदूषित जल पीने के कारण जो रोग होता है उसमें से टाइफाइड और कॉलरा है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। लेकिन टाइफाइड किस कारण से होता है, तो सल्फोना सल्फोनेला टाइफी के कारण होता है टाइफाइड। ठीक है, कॉलरा किस चीज़ के कारण होता है, तो कॉलरा विब्रियो कॉलरे नामक जीवाणु के कारण होता है। फिर से बोलता हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन इस पे बनता है कि कॉलरा होने का कारण क्या है, तो जलजनित तो रोग है ही, लेकिन कॉलरा होता है किस जीवाणु के कारण, विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु के कारण। ठीक है, और इसको फैलाने का काम मक्खियों द्वारा किया जाता है, कॉलरा वाला ये बात। टाइफाइड का मामला ये था कि सल्फोनेला टाइफी नाम का जो जीवाणु होता है इसके द्वारा टाइफाइड होता है, और आंत का बुखार भी कहते हैं इसको, क्योंकि आंत में बुखार हो जाता है। टाइफाइड के उपचार के लिए हम क्लोरोमाइसिटीन का प्रयोग करते हैं, क्लोरोमाइसिटीन दवा का प्रयोग करते हैं, तो ये भी एक फैक्ट है।
व्याख्या में वही लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूँ, शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना ही ज़्यादा वहाँ काम करेगा एग्जामिनेशन हॉल में। टाइफाइड तथा कॉलरा जलजन्य रोगों के उदाहरण हैं। टाइफाइड रोगों का कारण सल्मोनेला टाइफी तथा कॉलरा का कारण विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु होता है। पीने के जल के उचित उपचार द्वारा इन्हें फैलने से रोका जा सकता है। तो इसका फैलाव से रोकना है तो मतलब स्वच्छ जल का आहार करना चाहिए, मतलब कि क्लीन वाटर ड्रिंकिंग करना चाहिए। नेक्स्ट 43, मनुष्य में एफ एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित हो जाता है? तो यकृत जो है वो एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा प्रभावित हो जाता है, जिसको अंग्रेजी में लीवर कहते हैं। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन उत्पन्न कैसे होता है? तो कवक के द्वारा उत्पन्न होता है और उस कवक का नाम है एस्परजिलस या फिर पेनिसिलियम। तो पेनिसिलियम और एस्परजिलस नामक कवक के कारण एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन उत्पन्न होता है, जिसके कारण मानव शरीर का यकृत अंग प्रभावित हो जाता है। तो ये ऑनलाइनर में मैंने इस क्वेश्चन को बता दिया। अच्छा, यकृत के बारे में हम और क्या जानते हैं? यकृत के बारे में पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है अगर पूछे तो यकृत है, यानी कि लीवर है, ठीक है। यकृत का रंग गहरा धूसर जैसा होता है और वजन की बात करें तो 1.5 से 2 केजी यानी कि डेढ़ से 2 केजी के बीच का होता है। और इसका निचला भाग जो होता है वहाँ पित्ताशय होता है, जहाँ से पित्त रस निकलता है, ठीक है। तो ये भी फैक्ट कभी कभी क्वेश्चन पूछता है कि पित्त रस कहाँ से निकलता है, तो लीवर यकृत के यानी लीवर के निचले भाग के पित्ताशय से निकलता है। और इसका काम क्या होता है तो ग्लाइकोजन का नियंत्रण करना और संचय करना, उसका रिजर्व भी करता है ग्लाइकोजन को और उसका निर्माण भी करता है। तो ये इससे जुड़ी हुई फैक्ट थी। व्याख्या में भी वही बात है, मैं फिर से पढ़ता हूँ, थोड़ा सा शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा। यकृत एक मुख्य पाचक ग्रंथि है जो कि खाद्य विषाक्तन द्वारा प्रभावित हो जाती है। एफ्लाटॉक्सिन नामक जहरीली जहरीला पदार्थ कुछ कवक जैसे एस्परजिलस तथा पेनिसिलियम की कुछ प्रजातियां उत्पन्न कर भोजन को विषाक्त विषाक्त कर देती है। तो वही सारी सारी बातें हैं। और जो अच्छा कवक के बारे में है ना, तो कवक के बारे में भी कुछ फैक्ट को हम बात कर लेते हैं। यकृत के बारे में तो हमने पांच फैक्ट देख लिया है, कवक के बारे में तीन चार फैक्ट देखते हैं। कवक क्वेश्चन पता है कभी कभी क्या पूछेगा, बोलेगा माइकोलॉजी के अंतर्गत हम क्या अध्ययन करते हैं, तो कवक के बारे में अध्ययन करते हैं माइकोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है। अच्छा, कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन की बनी होती है, तो ये भी एक बात है। और ये कवक क्या होता है, परजीवी या मृतोपजीवी होता है। तीन फैक्ट हो गया। चौथा फैक्ट ये है कि ये किस प्रकार का जीव है, तो यूकैरियोटिक जीव है कवक, ठीक है। पांचवा फैक्ट, इसका पोषण जो होता है अवशोषण के द्वारा प्राप्त होता है, यानी कि अवशोषण विधि के द्वारा कवक अपना भोजन ग्रहण करते हैं, ऐसा बात हुआ, ठीक है। मैं फिर से सारा फैक्ट दोहरा देता हूँ। कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी कहते हैं। कोशिका भित्ति कवक की काइटिन की बनी होती है। कवक एक प्रकार का जीव है जो यूकैरियोटिक जीव है, यूकैरियोटिक जीव है, और परजीवी और मृतोपजीवी होता है, यानी कि दूसरे के शरीर पर रह करके या फिर मरे हुए के शरीर पर रह करके ये जीवन अपना यापन करता है। और जो इसका पोषण प्राप्त होता है वो अवशोषण विधि के द्वारा पोषण प्राप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? तो लिम्फोसाइट का निर्माण तिल्ली में और अस्थि मज्जा में दोनों में होता है, यानी कि बी और सी दोनों होता है, इसलिए विकल्प ई इसका सही आंसर हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है। अब इसमें एक विकल्प है फिर से यकृत। तो यकृत के बारे में तो हमें पता ही है दो तीन फैक्ट कि सबसे बड़ी मानव ग्रंथि है मानव शरीर की। कार्य इसका ग्लाइकोजन का नियंत्रण करना और संचय करना होता है। यकृत का रंग गहरा धूसर होता है, वजन इसका डेढ़ से दो केजी के बीच का होता है और इसके निचले भाग में पित्ताशय होता है जहां से पित्त रस निकलता है। तो क्वेश्चन ऐसे पूछे कि पित्तरस कहाँ से निकलता है, तो यकृत और पित्ताशय दोनों रहेगा ऑप्शन में, तो एक पित्ताशय को चुनिएगा, और अगर सिर्फ ये सिर्फ पित्ताशय कहीं नहीं रहेगा यकृत रहेगा तो यकृत को चुनना होगा। तो यही सारी चीज़ें अब देखिए व्याख्या भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। मनुष्य के शरीर में तिल्ली या प्लीहा, यानी प्लीहा को अंग्रेजी में स्प्लीन बोलते हैं, थाइमस ग्रंथि, अस्थि मज्जा जिसको अंग्रेजी में बोन मैरो बोलते हैं, आदि में लिम्फोसाइट्स का निर्माण होता है। लिम्फोसाइट्स एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिका यानी डब्ल्यूबीसी होती है जो गश्ती सेना की भांति समस्त शरीर में घूमती रहती है तथा सुरक्षा तंत्र के सारे भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करती है। क्वेश्चन अगर ऐसे बन जाए कि शरीर के अंतर्गत सुरक्षा तंत्र के सारे भागों के बीच कोऑर्डिनेशन यानी सामंजस्य कौन स्थापित करता है, तो डब्ल्यूबीसी करती है यानी लिम्फोसाइट्स करती है, ठीक है। गश्ती सेना के भांति समस्त शरीर में कौन घूमती है, तो डब्ल्यूबीसी यानी लिम्फोसाइट्स घूमती है, है ना, श्वेत रक्त कणिकाएं। तो यही इसके बारे में सारा विश्लेषण था। नेक्स्ट देखते हैं, ओंकोजीन संबंधित है, तो ओंकोजीन कर्क रोग से संबंधित है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा। कर्क रोग पता है ना किसको कहते हैं, कैंसर को कहते हैं। अच्छा, कर्क से याद आया, एक कर्क रेखा भी होता है ना ज्योग्राफी में, तो आपको तो पता ही होगा कि भारत के कितने राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, तो कर्क रेखा गुजरती है आठ राज्यों से। उन आठ राज्यों के नाम कौन कौन से होते हैं, तो उसके लिए एक ट्रिक है, मित्र गमछा झार। आपको पता होगा कि मतलब आठ राज्यों में मी से मिजोरम और त्र से त्रिपुरा, ग से गुजरात और म से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़ और झ से झारखंड, र से राजस्थान, ऑन वेस्ट बंगाल, तो यानी कि वेस्ट बंगाल। तो ये आठ राज्य हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, इस अच्छा इसके व्याख्या भी देख लेते हैं। ओंकोजीन एक असामान्य जीन है जो कि कैंसर यानी कि कर्क रोग के लिए उत्तरदायी होता है। सर्वप्रथम इसकी पहचान एस आर सी के रूप में की गई थी। किसकी पहचान? कैंसर रोग की। अच्छा, वर्ष 1970 में खोजा गया यह घटक मुर्गियों में कैंसर वायरस का घटक था, जिसे रॉस सरकोमा वायरस नाम दिया गया था। तो कुल मिलाकर इतने विश्लेषण को याद नहीं रखना है उतना, सिर्फ बस उतना ही याद रखना है कि एक तरीके से ओंकोजीन क्या एक असामान्य जीन है और ये कर्क रोग से संबंधित है, बस यही फैक्ट है। नेक्स्ट, रक्त कैंसर यानी ल्यूकेमिया जो है, इसको अंग्रेजी में ल्यूकेमिया बोलते हैं और हिंदी में रक्त कैंसर बोलते हैं, कि रोकथाम में प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक है। तो कोबाल्ट 60 और फास्फोरस 32 दोनों ऐसे सम, रेडियो समस्थानिक है जिसके जरिए रक्त कैंसर या ल्यूकेमिया का रोग रोकथाम किया जाता है। तो इसलिए विकल्प ई इसका सही आंसर हो जाएगा, उपरोक्त मुझसे एक से अधिक, ठीक है।
व्याख्या में वही लिखा हुआ है, रेडियो फास्फोरस यानी पी थर्टी टू तथा कोबाल्ट सिक्सटी का उपयोग ल्यूकेमिया यानी एक प्रकार का जो रक्त कैंसर है के इलाज में किया जाता है। बस इतना ही बात है। नेक्स्ट देखते हैं, तीव्रता एवं प्रयुक्तता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कर्क रोग उत्पन्न कर सकता है तथा उसका उपचार भी करता है? तो आयनीय विकिरण जो होता है ये न सिर्फ कर्क रोग को उत्पन्न कर सकता है बल्कि उपचार भी यही करता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या में भी वही सारी बातें लिखी हुई है। चलिए पढ़ ही देते हैं जल्दी जल्दी, थोड़ा धीरे धीरे, जो महत्वपूर्ण बात होगा मैं लास्ट में सॉर्ट अप कर दूंगा। तो लिखा हुआ है कि आयनीय विकिरण ही वह कारक है जो कर्क रोग उत्पन्न कर सकता है और उपचार में भी प्रयुक्त होता है। तो उत्पन्न भी यही करेगा आयनीय विकिरण और उपचार में भी यही प्रयोग होता है। विकिरण चिकित्सा में कैंसर की कोशिकाओं और संकुचित गांठ को नष्ट करने के लिए आयनीकरण विकिरण का उपयोग किया जाता है। अनुसंधानों से स्पष्ट हो गया है कि निम्न एवं मध्यम विकिरण एक्सपोजर से कैंसर नहीं होता, लेकिन लंबे समय तक विकिरण के प्रयोग के कैंसर हो सकते हैं। तो लंबे समय तक अगर विकिरण में कोई व्यक्ति रहता है तो उस कैंसर उसको हो सकता है, तो ये ध्यान रखना है। और आयनीय विकिरण जो होता है यही कैंसर का कारण होता है, कैंसर का यानी कर्क रोग का, और यही इसका उपचार भी है। नेक्स्ट, सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो प्रणाली की स्वपोषी क्रिया जो होती है वो क्या होता है? सहज प्रणाली का परिवर्धन होता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। देखिए स्पष्ट नहीं हुआ होगा, अभी देखते हैं थोड़ा सा व्याख्या। सहज प्रणाली मुख्य तंत्रिका प्रणाली का एक भाग है। यह सहज प्रकार्यों को नियंत्रित करती है, अतः सहज प्रणाली के विकास को प्रणाली की स्वपोषी प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है। पता नहीं कितना समझ में आया होगा, शब्द ऐसे ऐसे प्रयोग किया है इसलिए समझ में नहीं आ रहा होगा। तो बस इतना समझिए कि सहज प्रणाली क्या है, एक तंत्रिका प्रणाली का भाग होता है। अभी आएगा इससे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन, तो उसमें और डिटेल से बात करेंगे, जब तक कि आप चेतन मन में जाने दीजिए। नेक्स्ट क्या है, शरीर का तापक्रम नियंत्रित करता है। तो शरीर का तापक्रम नियंत्रित करने का काम, काम हाइपोथैलेमस ग्रंथि करता है। तो विकल्प बी इसका सही आंसर है, और कई बार ये क्वेश्चन पूछा है तो ध्यान रखना है। अच्छा, मनुष्य के सामान्य मनुष्य का जो तापक्रम होता है वो कितना होता है नॉर्मल? तो नॉर्मल फॉरेनहाइट में अगर पूछे तो 98.6 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और अगर सेल्सियस सॉरी फ़ारेनहाइट, मैं फिर से बोलता हूँ, सामान्य मनुष्य का जो ताप होता है वो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, और सेल्सियस में पूछे तो 37 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। 36.9 भी कहीं कहीं लिखा हुआ है, तो 37 डिग्री सेल्सियस मोटा मोटी ये मान के चलना है। और ताप नियंत्रित करने का काम कौन करता है? हाइपोथैलेमस करता है। जैसे चलिए अब आगे देखेंगे, इसमें इतना फैक्ट पहले रहने देते हैं। आगे जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेगा ना तो पुराने के साथ साथ नए नए फैक्ट भी आपको मिलेंगे, तो धैर्यता के साथ देखते जाइए। और ज़्यादा वीडियो बड़ा लंबा लगे तो थोड़ा बढ़ा लीजिए, उसमें क्या दिक्कत है, 1.5 में देख लीजिए, 1.25 में देख लीजिए। लेकिन हाँ, मतलब ध्यान रखिए, जब चीज़ें ना समझ में आए तो थोड़ा स्लो कर लीजिए। मतलब मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ तो भाई धीरे धीरे देखिए, ऐसा नहीं है। कोई भी चीज़ आप पढ़ भी रहे हो तब पर भी तो उससे समझ में जल्दी आता है।
नेक्स्ट क्या है, अच्छा इसका थोड़ा सा बात देख लेते हैं क्या लिखा है व्याख्या में। मानव शरीर का तापक्रम साधारणतः 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। मानव शरीर के तापक्रम के स्थित बने रहने का कारण शरीर में तापक्रम नियंत्रित नियंत्रण की एक यांत्रिक जैविक प्रणाली का कार्य करना है। मस्तिष्क का हाइपोथैलेमस भाग इस प्रक्रिया का नियंता होता है। तो देखिए दो तीन फैक्ट है, मैं मोटा मोटी सारा समरप कर देता हूँ। हाइपोथैलेमस ग्रंथि का काम क्या होता है? तो शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करना। हाइपोथैलेमस ग्रंथि कहाँ होता है? मस्तिष्क में होता है। मनुष्य का सामान्य तापक्रम फ़ारेनहाइट में फ़ारेनहाइट में कितना है? तो 98.6 डिग्री सेल्सियस, 6 डिग्री फ़ारेनहाइट। सेल्सियस में कितना है? तो 36.9 या 37 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। यही फैक्ट थे सारे। नेक्स्ट है, शरीर का तापमान नियंत्रित करता है, तो वही वाली बात हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा सुझाव जरूर दीजिए, और किस पे वीडियो बनाने हैं ये भी आप जरूर सुझाव दीजिए, और अच्छा लगे तो वही आपको पता है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में 50 क्वेश्चंस को हमने देख लिया है, अब ये 51 है। 50 में हमने देखा था कि शरीर का तापमान नियंत्रित करने का काम मस्तिष्क में उपस्थित हाइपोथैलेमस जो ग्रंथि होता है वो करता है। अब 51 में क्वेश्चन है, लैंगिक जनन में से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण ब्लेंडिंग, सफलिंग और क्रोमोसोम में बदलाव तीनों से होता है। तो वही विकल्प में लिखा हुआ है कि जीन के सम्मिश्रण जिसको ब्लेंडिंग कहते हैं से अनुवांशिक विचरण होता है लैंगिक जनन से, क्रोमोसोम में बदलाव से और जीन में जीन के मिश्रण यानी कि सफलिंग जिसको कहते हैं उससे भी होता है। तो तीनों से होता है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या में भी वही लिखा हुआ कि जीन के सम्मिश्रण जिसको क्या बोलते हैं ब्लेंडिंग, क्रोमोसोम में बदलाव एवं जीन के मिश्रण इसको क्या बोलते हैं सफलिंग, तीनों से लैंगिक जनन में से अनुवांशिक विचरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, महत्वपूर्ण है ये। डीएनए को किसने अंतःपात्र में बनाया था? तो अंतःपात्र में डीएनए को पहले आर्थर कॉर्नबर्ग ने बनाया था, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट है। अच्छा, डीएनए के बारे में और हम क्या जानते हैं? हम ये जानते हैं कि डीएनए के क्रियात्मक इकाई को यानी फंक्शनल यूनिट को जीन कहते हैं, ठीक है। और क्या जानते हैं? डीन एक प्रकार का अनुवांशिक पदार्थ होता है। इसके अलावा और क्या जानते हैं? ये जानते हैं कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अगर अनुवांशिक लक्षणों का ट्रांसफर होगा तो ये जीन के द्वारा ही होता है। और लास्ट फैक्ट ये है कि इसमें सारी आवश्यक सूचनाएं दर्ज होती है जीन में। किस चीज़ की आवश्यक सूचनाएं? सेल निर्माण की और सेल के संगठन की, ये सारी इंफॉर्मेशन इसमें दर्ज होता है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट था। नेक्स्ट है, पार्किंसन बीमारी के उपचार के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो आर्विड कार्लसन को नोबेल पुरस्कार मिला सन 2000 में पार्किंसन बीमारी के उपचार के विकास करने के लिए। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। व्याख्या में भी वही सारी बातें हैं। नेक्स्ट है, कौन सा दिन डायबिटीज दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए, एक वीडियो में हमने बोला था कि 27 जून को विश्व डायबिटीज दिवस के बारे में, तो दरअसल वो डायबिटीज जागृति दिवस था। देखिए मैंने यहाँ नोट करके रखा है। वैसे तो 14 नवंबर को जिस दिन चिल्ड्रन डे मनाया जाता है उसी दिन विश्व ये डायबिटीज दिवस मनाया जाता है, ठीक है।
एक 27 जून को भी मनाया जाता है, तो 27 जून को विश्व मधुमेह जागृति दिवस मनाया जाता है, याद रखना है, ठीक है। तो 27 जून विश्व मधुमेह जागृति दिवस, 14 नवंबर ये डायबिटीज दिवस यानी मधुमेह दिवस, ठीक है। अच्छा, हमने ये भी देखा था उस क्वेश्चन में कि इंसुलिन की कमी से जो होता है ये डायबिटीज यानी कि मधुमेह रोग हो जाता है इंसान में, ठीक है। इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है, सोर्स, सोर्स कहाँ है इंसुलिन का, तो पैंक्रियाज यानी कि जो अग्न्याशय होता है उसी में एक लैंगरहैंस की दीपिका होती है और उसके जो बीटा सेल होते हैं, क्योंकि कई सेल होते हैं, अल्फा बीटा गामा और अन्य कई सेल होते हैं, तो लैंगरहैंस की दीपिका की जो बीटा सेल होती है उसी से इंसुलिन का स्रावन होता है। शरीर में इंसुलिन का, इंसुलिन की भूमिका ये होती है कि ग्लाइकोजन का जो मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया होता है उसको नियंत्रित करने का काम इंसुलिन करता है, और इंसुलिन की कमी जब हो जाए तो ग्लाइकोजन की प्रक्रिया नियंत्रित नहीं होती, यानी कि मधुमेह रोग हो जाता है। तो ये सारी बातें थी। अच्छा, अग्न्याशय के बारे में जब बात की है तो एक दो फैक्ट पुनः स्मरण कर लेते हैं। अग्न्याशय शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, क्योंकि पहली ग्रंथि यकृत है सबसे बड़ी, और एकमात्र ऐसी अग्न्याशय शरीर की ग्रंथि होती है जो अंतः बाह्य दोनों तरह से स्रावित करती है। नेक्स्ट, सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है तो उसे माइकोप्लाज्मा कहते हैं। वही सबसे छोटा जीव है माइकोप्लाज्मा जो स्वयं विकास और स्वयं प्रजनन करने में समर्थ होता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। व्याख्या में भी वही बातें हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? तो विषाणु यानी कि वायरस की कोशिका में कोई भी एंजाइम नहीं होता है, तो इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, वायरस से याद आया कुछ? वायरस से एड्स होता है और एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम जिसको बोलते हैं एड्स, और एक दिवस को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। और एक फैक्ट और क्या है, एलिसा टेस्ट किया जाता है एड्स की, एड्स का परीक्षण करने के लिए, जांच के लिए। तो ये सारे जुड़े हुए फैक्ट थे, याद आया मैंने यहाँ बोल दिया। वही सारी बातें हैं। विषाणु शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के वायरस से हुई है, तो ये सबसे क्वेश्चन थोड़ी बनेगा। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा स्थापित भारत के लिए कार्यक्रम आवाहन, आवाहन किसके प्रतिरोध के लिए कार्यरत है? तो आवाहन कार्यक्रम जो है या था वो एच I V AIDS के प्रतिरोध के लिए, उसके नियंत्रण के लिए कार्यक्रम था। 2003 में शुरू हुआ था भारत में, और इसको शुरू करने वाले बिल तथा मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन था। बिल गेट्स याद आ रहा है ना, माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन, और उस समय मेलिंडा उनकी वाइफ थी, अब तो उन्होंने शायद तलाक ले लिया है। नेक्स्ट देखते हैं। सर्वप्रथम, हालांकि काम दोनों साथ साथ कर रहे हैं अभी भी, Bill and Bill and Melinda Gates Foundation अभी भी चल रहा है। सर्वप्रथम मानव हृदय प्रत्यारोपण हुआ था, तो दक्षिण अफ्रीका में सबसे पहले मानव हृदय प्रत्यारोपण हुआ था और क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया था, ठीक है। तो व्याख्या में वही लिखा हुआ है कि डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड दक्षिण अफ्रीका के एक प्रसिद्ध सर्जन थे जिन्होंने सर्वप्रथम मानव हृदय का पहला सफलतापूर्वक प्रतिस्थापन किया था। नेक्स्ट है, जीवाणु की खोज किसने की थी? तो ल्यूवेन हॉक ने 1676 ईस्वी में, 1676 में जीवाणु की खोज की थी, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया, ठीक है। वही चीज लिखा हुआ है कि एंटोनी वैन ल्यूवेन हॉक, फिर से बोलता हूं, ल्यूवेनहुक यहाँ पर भी था। एंटो, एंटोनी वेन ल्यूवेनहुक को सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है। इन्होंने 1676 में अपने ही बनाए एकल लेंस सूक्ष्मदर्शी यंत्र से जीवाणुओं की पहचान की थी। तो फैक्ट याद रखना, जीवाणु की खोज पहचान ल्यूवेनहुक ने की थी सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट, कणिकीय तत्व क्या है? तो वायु प्रदूषक होता है कणिकीय तत्व, इसी को पार्टिकुलेट मैटर भी बोलते हैं, पीएम। तो पीएम टेन, पीएम टू पॉइंट आपने सुना ही होगा, लिखा हुआ वही चीज। कणिकीय तत्व यानी पार्टिकुलेट मैटर को कणिकीय प्रदूषक भी कहा जाता है, जो कि वायु में उपस्थित अत्यंत सूक्ष्म कणों व तरल के सूक्ष्म बूंदों का एक जटिल मिश्रण होता है। यह वायु की गुणवत्ता को प्रभावित करने वाले कारकों में से एक प्रमुख कारक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, संवहनी पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? तो संवहनी मतलब वैस्कुलर पौधों में, तो देखिए दो टिश्यू होता है, एक जाइलम एक फ्लोएम, ठीक है। तो जाइलम से, जाइलम ज से है और ज से जल है, तो बस ऐसे ध्यान रखना है कि ज से जाइलम, ज से जल। तो जल का परिवहन करने का काम कौन करता है? जाइलम टिश्यू। और फ्लोएम जो है वो पोषण को पहुंचाता है पौधों के सभी अंगों तक। तो जाइलम सिर्फ याद रहेगा तो फ्लोएम अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा, फ्लोएम से पोषण, जाइलम से जल। नेक्स्ट वही लिखा हुआ है यहाँ पर, जड़ों द्वारा अवशोषित किया गया जल और खनिज पोषक तत्व पूरे पौधे में जाइलम नामक संवहन उत्तक तंत्र द्वारा उत्तक द्वारा ले जाया जाता है। बस इतना ही बात है। तो 61 तक इस वीडियो में हो गया, अब नेक्स्ट देख लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में हमने 61 तक देख लिया है, जिसमें ये देखा था कि संवहनी पौधों में पानी जो ऊपर चढ़ता है वो जाइलम टिश्यू के द्वारा चढ़ता है पौधों में, लेकिन फ्लोएम का काम पोषण पहुंचाना होता है पौधों के विभिन्न अंगों में। तो ज से जाइलम और ज से जल। नेक्स्ट है, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा। तो सेल्सियस स्केल पर अगर पूछे तो मानव शरीर का सामान्य तापमान 36.9 डिग्री सेल्सियस होता है। कहीं कहीं पर 37 डिग्री सेल्सियस भी रहेगा तो वो विकल्प चुना जा सकता है। और अगर यही फ़ारेनहाइट में पूछे समान तापमान कितना होता है मानव शरीर का, तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। कहीं कहीं पर 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट भी होता है लिखा हुआ, तो जैसा कि व्याख्या में भी लिखा हुआ है। तो बस ध्यान रखना है दो फैक्ट, समान तापमान मानव शरीर का सेल्सियस में 37 के आसपास यानी 36.9 डिग्री सेल्सियस, और फ़ारेनहाइट में 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। नेक्स्ट है, सर्वदाता वर्ग का, वर्ग के रक्तदाता का रक्त ग्रुप होता है। तो सर्वदाता मतलब सबको देने वाला, तो सबको देने वाला जो रक्त, रक्त ग्रुप होता है वो ओ होता है। लेकिन एक होता है सर्वग्राही, मतलब सबसे लेने वाला, तो ये ए बी ग्रुप वाले जो होते हैं व्यक्ति वो सबसे ब्लड ले सकते हैं, और ओ ग्रुप वाले जो व्यक्ति होते हैं वो सबको ब्लड दे सकते हैं। तो ये दोनों फैक्ट महत्वपूर्ण है और आए दिन क्वेश्चन आ ही जाते हैं किसी न किसी एग्जाम में। नेक्स्ट, हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत होती है? तो हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान के ऑस्टियोलॉजी शाखा के अंतर्गत होती है। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया, ये वाला ऑस्टियोलॉजी। अन्य विकल्प के बारे में देख लेते हैं, जैसे लिखा हुआ जियोलॉजी, तो जियोलॉजी में हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करते हैं। जबकि अगर हम सेरोलॉजी की बात करें तो ब्लड का जो सीरम होता है, ब्लड के सीरम के बारे में स्टडी हम सेरोलॉजी ब्रांच के अंतर्गत करते हैं। और पर्वतों के बारे में अध्ययन हम ओरोलॉजी में करते हैं। मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ, ओरोलॉजी में हम पर्वतों का अध्ययन करते हैं, सेरोलॉजी ब्रांच ऑफ साइंस में रुधिर सीरम का अध्ययन करते हैं, जियोलॉजी ब्रांच ऑफ साइंस में हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। तो ये इसके बारे में था। नेक्स्ट, कशेरुक रज्जु में से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती है? तो कशेरुक रज्जु जिसको सेकेंड ब्रेन भी हम कहते हैं, स्पाइनल कॉर्ड, उसमें 31 जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती है। तंत्रिकाएं मतलब नस, तो 31 जोड़ी नसें निकली रहती है। अच्छा, तो विकल्प बी तो इसका आंसर हो गया, लेकिन कुछ इससे फैक्ट है जुड़ा हुआ, जैसे कभी-कभी ये क्वेश्चन बन जाता है कि सेकेंड ब्रेन किसे कहते हैं, तो स्पाइनल कॉर्ड यानी कशेरुक रज्जु को कहते हैं। मस्तिष्क से अप आने वाली जो उद्दीपन का संवहन कौन करता है, तो मस्तिष्क से जो आता है उद्दीपन यानी स्टिमुलेशन, वो उसका संवहन करता है यही कशेरुक रज्जु यानी कि सेकेंड ब्रेन, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है, कभी-कभी क्वेश्चन अभी आगे शायद मिलेगा या पीछे भी शायद आया हुआ है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कौन होता है? तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र शरीर में भी स्पाइनल कॉर्ड यानी कि कशेरुक रज्जु ही होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अच्छा, एक क्वेश्चन मन में आ रहा है, हमने ये देखा कि कशेरुक रज्जु में जो सेकेंड ब्रेन है उसमें 31 जोड़ी तंत्रिकाएं होती हैं, यानी 31 जोड़ी नसें होती है, तो फिर ब्रेन में कितनी नसें होती है? ब्रेन में 12 नसें होती है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो मनुष्य के जीवन काल में 20 दांत जो होता है वो दो बार विकसित होता है, जबकि 12 दांत जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक बार ही विकसित होते हैं। तो दोनों फैक्ट याद रखना है, 20 दांत यानी 20 टीथ जो होते हैं वो दो बार टू टाइम्स मिलेगा जीवन में, और 12 दांत जो है वो एक ही बार जीवन में मिलता है। व्याख्या में भी वही लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूँ फिर से शॉर्ट REVISION हो जाएगा। मनुष्य के जीवन काल में 20 दांत दो बार विकसित होते हैं और 12 दांत केवल एक बार विकसित होते हैं, तो बस इतनी ही बात ही। नेक्स्ट है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? तो मनुष्य, मनुष्य की खोपड़ी में 28 अस्थियां होती है, अस्थियां मतलब हड्डियां, तो ध्यान रखना है मनुष्य की खोपड़ी में 28 हड्डियां होती है। और अभी हमने बात किया कि 20 दांत, 32 में से 20 दांत जो होता है वो दो बार मिलता है, जबकि 12 दांत एक ही बार मिलता है, ठीक है, ये हमने देखा था। और इसमें एक फैक्ट और आ गया, क्या डिजिट फैक्ट है ये, कि मनुष्य की खोपड़ी में 28 यानी 28 अस्थियां यानी 28 बोन होती है। अच्छा, एक वयस्क मानव कं-, कंकाल में औसतन कितनी हड्डियां पाई जाती है? तो 206 हड्डियां पाई जाती है, ठीक है, ये भी एक फैक्ट है। अब थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं इससे जुड़ा हुआ, क्योंकि क्वेश्चन प्रत्येक पॉइंट से बनता है। जैसे कपाल में कितनी अस्थियां होती हैं यानी हड्डियां, तो कपाल में 8 हड्डियां होती है।
उसी तरीके से अगर मुख यानी मुंह की बात करें तो टोटल चौदह हड्डियां होती है। कंठिका की बात करें तो कुल मिला के एक हड्डी होती है और कान में कुल मिला के छः हड्डी होती है। तो कान वाला तो याद रखिएगा छः हड्डी होती है, कपाल वाला छः से दो आठ, आठ हड्डी होती है और मुंह में चौदह हड्डी होती है। यानी कि कपाल और कान जितना मिला के दोनों मिला के होता है उतना अकेले मुंह में होता है। आठ छः चौदह हुआ, उसी तरीके से चौदह सिर्फ मुंह में हो जाता है और कंठिका में एक हड्डी होती है, ठीक है। तो ये बातें याद रखनी है। जबकि अभी हमने जो क्वेश्चन में पढ़ा था वो क्या पढ़ा था कि मानव कंकाल में तो कुल औसतन दो सौ छः हड्डी होती ही है, लेकिन खोपड़ी में अट्ठाईस हड्डी होती है। नेक्स्ट, जब भी आएगा हड्डी वाला मैं दोहराता रहूँगा बार बार। तो मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, तो पैर की हड्डी खोखली होती है। मनुष्य के शरीर में जो पैर की हड्डी होती है वो क्या होती है, खोखली होती है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। वही बात व्याख्या में लिखा, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी खोखली होती है। हड्डी के बारे में, बारे में अभी हमने पढ़ा कि एक वयस्क मनुष्य में कुल मिला के दो सौ छः हड्डियाँ होती है और अगर पार्ट वाइज बांटें तो खोपड़ी में अट्ठाईस हड्डी होती है, जबकि कपाल में आठ हड्डी और कान में छः हड्डी होती है। और कपाल और कान जितना मिला के होता है अकेले मुंह में उतना हड्डी होता है, यानी चौदह हड्डी होता है, और कंठिका में एक हड्डी होती है। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी खोखली होती है। नेक्स्ट, बीस वर्ष की आयु में मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है। तो बीस वर्ष की आयु में मानव शरीर में हड्डियों की संख्या अभी हमने देखा था, बीस वर्ष में वयस्क हो जाता है आदमी, तो वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती है, दो सौ छः होती है। तो इसलिए इसमें कहीं दो सौ छः नहीं लिखा हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प डी, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। अच्छा, फिर अभी हमने देखा था मुंह में कितनी हड्डी होती है, चौदह। और फिर हमने क्या एक चीज़ देखा था, खोपड़ी में, खोपड़ी में कितनी हड्डियाँ होती है, अट्ठाईस होती है। और मुंह में जो चौदह होता है वो कान का छः और फिर कपाल का आठ, ये दोनों को मिलाकर के अकेले मुंह में होता है, ठीक है। तो कान का छः ये भी याद रखना है, कंठिका में एक हड्डी होती है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, व्याख्या में क्या लिखा हुआ है, बीस वर्ष के मानव में हड्डियों की संख्या दो सौ छह होती है, जो मुख्यतः दो भागों में बटी होती है, अक्षीय कंकाल और उपांगीय कंकाल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो अवशेषी अंग कौन सा नहीं है, तो इसका सही जो आंसर है विकल्प सी, सामने वाले चपटे दांत जो होते हैं, यानी कि कृतंक, यानी इंसीजर जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, कृंतक, तो ये जो होते हैं क्या होते हैं, अवशेषी अंग नहीं है। तो फिर अवशेषी अंग है कौन कौन सा? इसका मतलब निक्टिटेटिंग पर्दा यानी मेम्ब्रेन, कर्णपाली की कर्णाभ मांसपेशियां यानी ऑरिकुलर मसल्स ऑफ पिना। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, यानी कि वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, बस बात इंग्लिश ही लिखा हुआ है, तो ना थोड़े शब्द मतलब विदेशी टाइप के हैं, तो इस पर थोड़ा फोकस करके ही या लिख करके याद कर सकते हैं। तो व्याख्या में वही लिखा हुआ है, जीवधारियों में आकारकीय एवं शारीरिक अध्ययनों से हमें अवशेषी अंगों के बारे में ज्ञान प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए मनुष्य के बृहद आंत में उपस्थित कृमि रूप पटिशेषिका यानी कि वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स जो होता है एवं आंख की निमेशक झिल्ली यानी निक्टेटिंग मेम्ब्रेन जो होता है, तो निक्टेटिंग मेम्ब्रेन आंख में होता है, और परिशेषिका शाकाहारी रूमिनेंट स्तनपायी प्राणियों में क्रियाशील होती है। तो ये होता है क्या, ये होता है अवशेषी अंग, जबकि विकल्प सी जो था सामने वाले चपटे दांत, ये अवशेषी अंग नहीं होता है। नेक्स्ट, तो 71 है, चल 71 तक देख ही लेते हैं। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है। तो जैविक सिस्टम में यानी जैविक प्रणाली में रासायनिक क्रिया को तेज करने का काम एंजाइम करता है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। एंजाइम के बारे में कुछ फैक्ट है, इसको देख लेते हैं। जैसे एंजाइम एक जैविक उत्प्रेरक होता है, यानी कि कैटलिस्ट का काम करता है, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होता है ये एंजाइम, जो एक प्रोटीन है। अच्छा, ये प्रोटीन भी है और अन्य उत्प्रेरक की तरह अभिक्रिया की गति को तेज करता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है इसमें कि जीवों में ज़्यादातर अभिक्रियाएं एंजाइम की उपस्थिति में ही होती है। तीसरा पॉइंट, उत्प्रेरक के रूप में यह अग्र और उत्क्रम यानी कि फॉरवर्ड एंड रिवर्स दोनों प्रकार का कार्य करता है, इसलिए यह पदार्थ के निर्माण और संश्लेषण दोनों को उत्प्रेरित करता है। तो एंजाइम पदार्थ के निर्माण और संश्लेषण दोनों को उत्प्रेरित करने का काम करता है, तो ये पॉइंट ध्यान रखना है। नेक्स्ट के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का अवलोकन और विश्लेषण हम कर रहे थे। इस कड़ी में 71 तक हमने देख लिया है, जिसमें हमने देखा था कि जैविक सिस्टम यानी कि बायोलॉजिकल सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने का काम जो करता है वो एंजाइम करता है। और एंजाइम के बारे में कुछ फैक्ट भी हमने देखा था, जैसे कि ये जो एंजाइम जो है पदार्थ का निर्माण और संश्लेषण दोनों का इनको प्रेरित करने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में जरूरी होता है, तो वैसा विटामिन विटामिन सी होता है, जो क्या करता है, खट्टे फलों में तो पाया जाता ही है और चर्म यानी कि चमड़े को, मानव शरीर के चमड़े को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। तो इसलिए चमड़ा स्वस्थ रखना है तो विटामिन सी खाइए, ठीक है। विकल्प सी इसका सही आंसर होगा। अच्छा, विटामिन सी के बारे में और हम क्या जानते हैं, हमारा पूर्व ज्ञान क्या है? देखिए, पहले तो मैं एक बात बता देता हूँ, विटामिन से चार तरह के प्रश्न बनते हैं पीटी में। एक तो ये कि स्रोत क्या है, दूसरा ये जल में घुलनशील है, ये वसा में घुलनशील है, तीसरा ये कि उस, उसकी कमी से कौन सा रोग हो जाता है और उसका रासायनिक नाम क्या है। तो ये चार पॉइंट से ही क्वेश्चन समान रूप से बनते हैं, तो इस पर अगर नियंत्रण कर लिया जाए तो कम से कम Biology के क्वेश्चंस इस तरह के तो बन ही जाएंगे। तो देखिए, विटामिन सी के बारे में हम ये जानते हैं कि विटामिन सी जल में घुलनशील होता है। विटामिन सी और बी जो है यही दो तो घुलनशील होता है जल में, बाकी सारा वसा में घुलनशील होता है। तो एक फैक्ट तो ये हो गया। इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, ठीक है। तो दूसरा फैक्ट ये हो गया। तीसरा फैक्ट ये हो गया कि अगर विटामिन सी की कमी हमारे शरीर में हो जाए तो हमें स्कर्वी रोग हो जाएगा। चौथा फैक्ट ये है कि इसका स्रोत क्या है, तो खट्टे रसदार फल, अंकुरित अनाज, पत्तेदार सब्जियां। देखिए, फल के बारे में तो हमें पता है ही, रहता ही है कि खट्टे रसदार फल जो रहेंगे, जैसे संतरा हो गया, आंवला हो गया, इस सब में आंवला तो प्रचुर मात्रा होता है विटामिन सी का आंवला में। लेकिन अंकुरित अनाज और पत्तेदार सब्जियां पर जरूर फोकस कीजिए, क्योंकि ये पॉइंट दिमाग में थोड़ा सा कम रहता है। तो ये चार पांच फैक्ट हो गए, और कुछ बचा? अब ये तो नहीं पूछेगा, C six eight H eight और ओ सिक्स इसका रासायनिक फार्मूला होता है। खैर एक बार मैं फिर से दोहरा देता हूँ। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। स्रोत इसके खट्टे रसदार फल, अंकुरित अनाज और पत्तेदार सब्जियां होते हैं। तीसरा फैक्ट, जल में घुलनशील होता है। विटामिन बी और सी दोनों घुलनशील होता है जल में। एस्कॉर्बिक एसिड इसका रासायनिक नाम है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, दूध किसका घटिया स्रोत है? तो विटामिन सी का घटिया स्रोत है, क्योंकि इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम पाया जाता है, दूध नहीं पाया जाता है। तो दूध को संपूर्ण आहार माना जाता है क्योंकि इसमें लगभग सभी अनिवार्य पोषक तत्व पाए जाते हैं, लेकिन विटामिन सी इसमें बहुत ही अत्यंत कम मात्रा में पाया जाता है। तो यही इसका बात था। नेक्स्ट, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए पूछ दिया मैंने कहा चार ही तरीके से क्वेश्चन जो मेरी नज़रों से गुजरा है, चार ही एंगल से इसके क्वेश्चन बनते हैं। तो फिलहाल विटामिन सी का रासायनिक नाम जो है वो एस्कॉर्बिक अम्ल है, ठीक है। तो vitamin A sorry option A इसका सही हो गया। और हमें पता है कि विटामिन बी हो या सी हो, दोनों जल में घुलनशील होता है, ठीक है। और फैक्ट क्या पता है, इसके स्रोत क्या है विटामिन सी के? तो अंकुरित अनाज, हरी पत्तेदार सब्जियां और खट्टे रसदार फल, जैसे कि आंवला हो गया, संतरा हो गया, ये सब। दूध में विटामिन सी की मात्रा नहीं पाई जाती है, मतलब बहुत ही कम पाई जाती है। अच्छा, इसकी कमी से, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, ये तो पता ही हो गया। और इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। अब इसका रासायनिक फार्मूला सी सेवन एच एट और ओ सिक्स है। ये तो मुश्किल मुझे नहीं लगता कि पूछेगा, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया है। नेक्स्ट, इंसुलिन प्राप्त होता है तो इंसुलिन डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या में लिखा हुआ है इंसुलिन एक पॉलीसेकेराइड है जो डहेलिया के जड़ से पाया में पाया जाता है। तो डहेलिया के जड़ से क्या पाया जाता है? इंसुलिन। विकल्प बी इसका आंसर हो गया। लेकिन इंसुलिन के बारे में हम लोग कुछ जानते हैं? जानते हैं, वीडियो में डिस्कस किए हैं। इंसुलिन की कमी से हमारे शरीर में मधुमेह रोग हो जाता है। कौन सा रोग? मधुमेह। अच्छा, मधुमेह रोग यानी कि डायबिटीज रोग हो जाता है। दूसरा फैक्ट क्या पता है? अच्छा, इंसुलिन काम क्या करता है शरीर में? इंसुलिन का काम यह है कि ग्लाइकोजन का जो मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया होती है तो उसको नियंत्रित करने का काम करता है। ग्लूकोज को, ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म प्रक्रिया को नियंत्रित करने का काम करता है कौन? इंसुलिन, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट ये है कि 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है और 27 जून को, कितने जून को? 27 जून को विश्व मधुमेह जागरूकता दिवस मनाया जाता है। तो ध्यान रखना है दोनों, 14 जन नवंबर को चिल्ड्रन डे भी मनाया जाता है, 14 नवंबर को ही मधुमेह दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और 27 जून को मधुमेह जागृति दिवस मनाया जाता है। ये हो गया, कितने फैक्ट हो गए? चार। इंसुलिन स्राव कहाँ से होता है? तो अग्न्याशय से। अग्न्याशय में एक होती है लैंगरहैंस की द्वीपिका, उसमें कई सेल होते हैं, जैसे कि alpha cell, beta cell, gamma cell. तो, तो अग्न्याशय में स्थित जो लैंगरहैंस की द्वीपिका होती है उसके बीटा सेल से इंसुलिन का स्राव होता है, ठीक है। तो ये तीन चार फैक्ट थे। अच्छा, अग्न्याशय के बारे में बात कर रहे हैं तो कुछ फैक्ट उसके बारे में भी याद आ ही रहा होगा कि अग्न्याशय शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि है, क्योंकि पहली तो यकृत हो गई यानी कि लीवर।
और अग्न्याशय के बारे में दूसरा फैक्ट क्या था कि एकमात्र शरीर में ऐसा ग्रंथि है जो अंतः और बाह्य दोनों स्रावित ग्रंथि है। ये कौन? अग्न्याशय, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं? पैंक्रियाज। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। 80% से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ है, तो सेल में यानी कि कोशिका में 80% से अधिक जल पाया जाता है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, हालांकि Lucent जब पढ़ेंगे तो कुछ और फैक्ट है, लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट, सत्तर से पचहत्तर परसेंट कहीं कहीं मिलता है, लेकिन अब और कोई विकल्प में है नहीं उस हिसाब से, तो आपको वही चुनना होगा जो है, तो जल है। नेक्स्ट, वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम दो लाख वर्ष पूर्व हुआ। इस युग में प्रोटोजोआ, शैवाल एवं जीवाणु थे। तो इस युग में क्या थे? आंसर में कुछ विवाद है लग रहा है। लिखा हुआ आधुनिक खोजों से स्पष्ट हो चुका है कि प्रोटोजोआ के उद्भव का प्रारंभ 3.5 अरब वर्ष पूर्व हो चुका था। साइनोबैक्टीरिया या नील हरित शैवाल का उद्भव 2.3 अरब वर्ष पूर्व माना जाता है। तो ये तो कहीं कुछ लिखा हुआ ही नहीं ऑप्शन में, तो इसे शायद अगर पांचवा नंबर ऑप्शन होता तो इनमें से कोई नहीं हो जाता। अच्छा, प्रोटोजोआ से याद आया, प्रोटोजोआ जनित एक कोई रोग का नाम आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है, अक्सर एग्जाम में जो पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? तो निषेचन की क्रिया अंडवाहिनी में होती है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर है, कई बार ये पूछा है। अच्छा, और इससे जुड़ा हुआ फैक्ट क्या जानते हैं? अच्छा, पहला बात तो ये जान लीजिए, कभी कभी क्वेश्चन पता क्या बनता है, मनुष्य क्या है, जरायुज है कि अंडज है? तो मनुष्य जरायुज है, क्यों? क्योंकि वैसे प्राणी जो बच्चे को जन्म देते हैं तो उसको जरायुज बोलते हैं, लेकिन जो अंडे को देते हैं वो अंडज होता है। तो ध्यान रखना है कि मनुष्य क्या होता है, जरायुज होता है, क्योंकि वह बच्चे को जन्म देता है, अंडे को नहीं। तो ये तो हो गया दूसरा एक फैक्ट जुड़ा हुआ। अच्छा, जायगोट बनने की जो प्रक्रिया होती है ना, उसी को बोलते हैं निषेचन। जैसे मन में अगर आए कि निषेचन क्या होता है, अगर निषेचन तो अंडवाहिनी में होता है ठीक है, लेकिन क्या होता है, तो स्पर्म और ओवम के सहयोग से जो जायगोट बनता है उसी को निषेचन कहते हैं। यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है कि मानव में आंतरिक निषेचन होता है। अच्छा, एक ये भी फैक्ट है कि मानव में बाह्य निषेचन होता है कि आंतरिक, तो आंतरिक निषेचन होता है। मैथुन क्रिया द्वारा नर युग्मक यानी कि जो नर शुक्राणु होता है स्त्री जननांग में प्रवेश करते हैं। शुक्राणु अत्यधिक सक्रिय तथा चलायमान होते हैं। करोड़ों शुक्राणु योनि में प्रविष्ट होकर गर्भाशय ग्रीवा से गर्भाशय की ओर बढ़ते हैं। अंततः सिर्फ एक शुक्राणु डिंब वाहिनी यानी कि अंडवाहिनी नली में अंडाणु को निषेचित करता है। तो ये कुल मिलाकर के बात है, नर युग्मक मादा युग्मक दोनों मिल करके जायगोट बनाते हैं जिसे निषेचन कहते हैं, और निषेचन की प्रक्रिया अंडवाहिनी में होती है। और मनुष्य एक प्रकार का जरायुज प्राणी है क्योंकि वो बच्चे को जन्म देता है, और मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। ये छः सात फैक्ट थे। नेक्स्ट, आधुनिक मनुष्य का पूर्वज है, तो क्रो-मैग्नॉन मनुष्य जो होता है वो आधुनिक मनुष्य का पूर्वज माना जाता है और ये पाषाण युग में रहता था, ठीक है। तो विकल्प बी इसका सही आंसर है। लिखा हुआ है पाषाण युग में रहता था, ये तो हो ही गया बात। अस्थि औजारों का प्रयोग करता था, तो ये जो क्रो-मैग्नॉन मनुष्य है ये अस्थि औजार का प्रयोग, अस्थि औजार का मतलब हड्डियों से बने हुए औजार का प्रयोग करता था, हथियार का। पशुओं की खाल को सीलकर पहनने की योग्यता रखता था कौन? क्रोगमैन, क्रो-मैग्नॉन मनुष्य, जो किस काल में था? पाषाण युग काल में, मतलब पाषाण काल में। और मानव गुफा में रहता था, यही सारी बातें हैं, भित्ति चित्र प्राप्त होते हैं इससे जुड़े हुए। नेक्स्ट ये है कि विकास का मुख्य कारक है, तो प्राकृतिक वरण जो होता है वो विकास का मुख्य कारक है, जिसको बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। तो विकल्प डी इसका सही आंसर है। वैसे प्राकृतिक वरण का सिद्धांत किसने दिया था? तो डार्विन ने दिया था। अच्छा, और क्या इससे जुड़ा बात पता है? The origin of species book का नाम आपको याद आ रहा होगा, तो इसी बुक में डार्विन ने यह सिद्धांत दिया था, प्राकृतिक नहीं, natural selection, principle of natural selection, प्राकृतिक वरणवाद, ठीक है। अच्छा, एक आता है कभी कभी द सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, तो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट की बात जो कही थी वो हर्बर्ट स्पेंसर ने कही थी। आप Lucent का जब समान विज्ञान देखेंगे तो उसमें ये बात साफ साफ लिखा हुआ है। तो चार फैक्ट हो गया, इसी जुड़वा मैं फिर से जोड़ देता हूँ। The origin of a species जो पुस्तक है डार्विन ने लिखी, और डार्विन ने ही इसी पुस्तक में प्राकृतिक वरण का सिद्धांत दिया। एक इससे जुड़ा हुआ द सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट आता है, ये हर्बर्ट स्पेंसर ने सिद्धांत दिया था। नेक्स्ट, नेक्स्ट 81 है, इसको नेक्स्ट वीडियो में ही देखेंगे, ठीक है, 81 से। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में 80 प्रश्न को हमने देख लिया है, अब 81 से देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिसे कहते हैं। तो देखिए, अगर आपने गौर किया होगा तो क्वेश्चन में भी एक फैक्ट है जिससे क्वेश्चन बन जाते हैं अक्सर। जैसे शैवाल और क्वेश्चन ऐसे बन जाएगा कि लाइकेन किसके मिलने से बनता है, तो शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है। अब इसमें पूछा है जिसे कहते हैं, तो जिसे म्यूचुअलिज्म कहते हैं। तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा, अंग्रेजी का शब्द है म्यूचुअलिज्म, ठीक है। अच्छा, कवक के बारे में हम और क्या जानते हैं? कवक के बारे में हम ये जानते हैं कि माइकोलॉजी के अंतर्गत, माइकोलॉजी कभी कभी पूछ लेता है कि माइकोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं, तो माइकोलॉजी में हम कवक का अध्ययन करते हैं, ठीक है। अच्छा, अध्ययन से याद आया कि हमने चार पांच फैक्ट अध्ययन से संबंधित पढ़े थे पिछले वीडियो में, उसमें कौन कौन सा था? सबसे पहले था जियोलॉजी। तो जियोलॉजी के अंतर्गत हम पृथ्वी के आंतरिक संरचना पढ़ते हैं, मतलब आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ते हैं। और ऑस्टियोलॉजी, जिस पर क्वेश्चन था कि ऑस्टियोलॉजी में हम हड्डियों का अध्ययन करते हैं, हड्डियों की पढ़ाई हम ऑस्टियोलॉजी में करते हैं। जबकि सेरोलॉजी ब्रांच ऑफ साइंस के अंतर्गत ब्लड सीरम के बारे में बात करते हैं, और ओरोलॉजी के अंतर्गत हम पर्वतों का अध्ययन करते हैं। तो जियोलॉजी पृथ्वी की आंतरिक संरचना, ओरोलॉजी पर्वतों का अध्ययन, ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन, सेरोलॉजी ब्लड सीरम का अध्ययन और माइकोलॉजी कवक का अध्ययन। तो ये सारा रिवीजन हो। अब नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं कवक से जुड़े हुए। तो पहला, दूसरा फैक्ट ये हो गया कवक के बारे में, पहला तो माइकोलॉजी हो ही गया, दूसरा फैक्ट ये हो गया कि कवक पर्णहरित होता है। पर्णहरित मतलब कि ये भोजन नहीं खुद से बना सकता है। अच्छा, तो यही जो कवक जो होता है भोजन नहीं बना सकता है तो इसको शैवाल भोजन बना करके देता है और कवक उसको आश्रय देता है किसको, शैवाल को। अच्छा, लाइकेनोलॉजी एक होता है, तो लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत लाइकेन का स्टडी हम करते हैं। माइकोलॉजी के अंतर्गत कवक का अध्ययन और लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत लाइकेन का अध्ययन करते हैं, ठीक है। एक खास बात यह भी है लाइकेन के बारे में कि लाइकेन पता है वायु प्रदूषक का संकेतक होता है। आप शहरों के आसपास कभी नहीं देखेंगे लाइकेन को, क्योंकि शहरों में वायु प्रदूषण सामान्य रूप से पाया जाता है, तो इसलिए लाइकेन वहाँ रहेगा ही नहीं। तो इसलिए ये संकेतक के रूप में, इंडिकेटर के रूप में देखा जाता है कि जहाँ पर लाइकेन समाप्त हो रहे हैं, पहले से थे लेकिन लाइकेन समाप्त हो रहे हैं, मतलब वहाँ प्रदूषण यानी वायु प्रदूषण हो रहा है। तो ये भी एक प्रकार का फैक्ट है। नेक्स्ट, इससे जुड़ा फैक्ट क्या है कि एक शब्द है कीरेटिनोफिलिक। तो कीरेटिनोफिलिक का मतलब क्या है यहाँ पर? किरेटिन, कीरेटिनोफिलिक एक कवक का प्रकार है जो दरअसल नाखून या बाल में उग-, उगता है ये कवक, जिसको क्या बोलते हैं, कीरेटिनोफिलिक, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट हो गए। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, जो गोबर पर उगने वाले कवक होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो उसका नाम आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगर आपने स्लाइड को अच्छे से देखा होगा तो ज़रूर आप बता देंगे, क्योंकि वहीं पर हिंट था। व्याख्या में भी वही लिखा हुआ, कुछ मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, मैं उसको पढ़ देता हूँ। शैवाल कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण करते हैं जो स्वयं तथा कवकी घटक के लिए पर्याप्त होता है, और कार्बनिक भोजन के बदले में कवकी घटक शैवाल को जल व खनिज उपलब्ध कराते हैं। तो कुल मिलाकर के बात उतना ही है कि शैवाल भोजन देता है कवक को, और कवक क्या देता है बदले में, खनिज उपलब्ध कराता है। तो कवकी घटक शैवाल को जल व खनिज उपलब्ध कराते हैं। नेक्स्ट, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो आपको याद आ रहा होगा जब हमने पढ़ा था स्पाइनल कॉर्ड के बारे में, वहाँ पर ये बातें आई थी कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कोड दरअसल कसेर कसेरुक रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड में होता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अब उस समय जो पढ़े थे सारे को रिवाइज कर देते हैं यहाँ पे। तो स्पाइनल कॉर्ड जिसको हिंदी में कसेरुक रज्जु कहते हैं, ये दरअसल मनुष्य का सेकेंड ब्रेन कहा जाता है। और क्वेश्चन ये भी बन जाता है इस पर कि मनुष्य के स्पाइनल कॉर्ड में यानी कि कसेरुक रज्जु में कितनी जोड़ी तंत्रिका तंत्र होती है, यानी कितने जोड़े नस होते हैं, तो इकतीस जोड़े तंत्रिका तंत्र होती है, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शन के लिए ही जिम्मेवार होता है। और फिर एक हमने उसी समय पढ़ा था कि जब कसेरुक रज्जु में जिसको सेकेंड ब्रेन कहते हैं इकतीस जोड़ी नस होती है, तो फिर ब्रेन में कितनी होती है, तो ध्यान रखना है ब्रेन में बारह जोड़ी ही नस मिलता है, ठीक है। तो ये तीन चार फैक्ट हो गए थे। काम क्या होता है ये कसेरुक रज्जु का, तो पहला काम तो क्वेश्चन में है ही प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है, ये नियंत्रण करता है। दूसरा काम ये होता है कि मस्तिष्क से आने वाली जो उद्दीपन होती है, जो स्टिमुलस होता है, उसका संवहन भी कसेरुक रज्जु ही करता है। तो ये सारे फैक्ट हमने दरअसल पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया, लेकिन यहाँ पर रिवीजन हमने कर लिया, शॉर्ट रिवीजन एक तरीके से। उसी वही चीज़ लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूँ फिर से एक बार रिवीजन हो जाएगा। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कसेरुक रज्जु में होता है, एक फैक्ट। मेरु रज्जु एक बेलनाकार संरचना है। तीस नेक्स्ट है, यह मेंडुला ऑब्लांगेटा से आरंभ होकर कसेरुक दंड में घिरा हुआ नीचे की ओर विस्तारित होता है। तो इतना दिमाग नहीं लगाना इस पर, जब पढ़ेंगे तो, क्योंकि चित्रात्मक बातें हैं। यह भी मस्तिष्क आवरण द्वारा ढका रहता है, तो कोई मतलब नहीं है। हाँ, लास्ट वाला पॉइंट महत्वपूर्ण है कि कुल मिलाकर के इकतीस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं मेरुरज्जु से निकलती है, मतलब इकतीस जोड़ी तंत्रिका तंत्र होती है। तो ये तो पहले ही बात कर लिया था। नेक्स्ट, विकास का कारण है, तो पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन को विकास मतलब विकास का कारण होता है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। वही बात यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट है, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? तो कृत्रिम कृत्रिम रूप से यानी आर्टिफिशियल वे में अगर हम कच्चे फलों को पकाते हैं तो उसके लिए गैस का प्रयोग लाया जाता है, एसिटिलीन और एथिलीन, तो दोनों गैस के प्रयोग लाया जाता है, इसलिए बी सी सॉरी बी और डी दोनों आंसर हो जाएगा इसका आंसर। देखिए व्याख्या में क्या लिखा है, फलों को पकाने में एसिटिलीन और एथिलीन दोनों गैसों का प्रयोग किया जाता है। यद्यपि वर्तमान में एसिटिलीन के द्वारा फल पकाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो प्राकृतिक रूप से फल एथिलीन हार्मोन द्वारा पकता है। तो अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ दे कि फल प्राकृतिक रूप से किस हार्मोन के द्वारा पकता है, तो प्राकृतिक रूप से पूछे तो एथिलीन हार्मोन के द्वारा पकता है, ठीक है। लेकिन कृत्रिम रूप से कृत्रिम रूप से फल पकाने के लिए एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो ये बात ध्यान रखना, एसिटिलीन और एथिलीन दोनों का प्रयोग किया जाता है, बस यही है कि एसिटिलीन का भी प्रयोग बंद है सरकार के नियम अनुसार, तो इसलिए एथिलीन का बात याद रखना है, कृत्रिम रूप से भी और प्राकृतिक रूप से भी। नेक्स्ट, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है, तो इन दोनों में मतलब कि बीज में और तना काट से, दोनों से माँ पौधों की भांति पौधा मिल जाता है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियाँ मर जाती है, क्योंकि क्योंकि वे सांस नहीं ले पाती है, इसलिए जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियाँ मर जाती है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है, इसका कारण यह है कि जहां पानी में बहाव के साथ साथ गैसों का आदान प्रदान भी हो जाता है। पतले चपटे गलफड़े एक गीले कागज की भांति कार्य करते हैं। पानी से बाहर निकालने पर ये सब गलफड़े, मछलियों गलफड़े आपस में जुड़ से जाते हैं, जिसके कारण सतही क्षेत्र कम हो जाता है और घटे हुए सतही क्षेत्र के कारण गैसों का आदान प्रदान कम हो जाता है और मछली की मृत्यु हो जाती है। तो अगर इतना बात ना भी समझ में आया हो तो सीधा सीधा बात ध्यान रखना है कि अगर पानी से मछली को निकाल देंगे तो वो श्वास नहीं ले पाएगी और फिर वो मर जाएगी, और गलफड़े से श्वास लेती है, ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को क्या कहते हैं? सटीक जगह मतलब एक्चुअल लोकेशन को, तो जहाँ जीव रहता है उस एक्चुअल लोकेशन को आवास कहते हैं, अंग्रेजी में से ही हैबिटेट कहा जाता है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। वही लिखा हुआ है व्याख्या में कि किसी प्रजाति, यहाँ लिखा हुआ है किसी प्रजाति विशेष के पौधे या जीवों या अन्य जीवधारियों के रहने की सटीक जगह यानी एक्चुअल लोकेशन आवास यानी हैबिटेट कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? तो मधुमक्खी कॉलोनी के जो सदस्य होते हैं एक दूसरे को गंध के द्वारा पहचान जाते हैं, तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। अच्छा, एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो कीट होते हैं वो मादा कीट अपने नर साथी कीट को कौन से हार्मोन का सिक्रेशन करके आकर्षित करती है? तो इसका आंसर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं इंतजार करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि अच्छा एक थोड़ा सा फैक्ट है इसमें, देखिए क्या लिखा हुआ है। मधुमक्खियां भोजन की दिशा तथा उसके स्रोत को बताने के लिए विभिन्न नृत्य मुद्राएं करती है। नृत्य मतलब डांसिंग पोस्चर देती है, जबकि एक दूसरे को गंध पहचान, जबकि एक दूसरे को गंध से पहचान लेती है और आकर्षित करती है कौन से हार्मोन के स्रावन से, ये भी आपको बताने हैं कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में ये लोहा धातु होता है, एफ ई, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या में भी लिखा हुआ है कि मायोग्लोबिन लोहा और ऑक्सीजन युक्त प्रोटीन है जो सभी स्तनधारियों की मांसपेशियों में पाया जाता है, जबकि हीमोग्लोबिन रक्त में लाल रक्त, जिसको लाल रक्त कणिका कहते हैं, पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाता है क्या? अरे मतलब फैक्ट हो गया इसमें, दो दो फैक्ट हो गया। पहला फैक्ट तो ये हो गया कि ये मायोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, तो लोहा, और हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है, तो रक्त में पाया जाता है, इसी को लाल रक्त कणिका कहते हैं। तो ये दो फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं, तो डायलिसिस कहते हैं। मनुष्य के शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया होती रहती है, उसको हम डायलिसिस कहते हैं। विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया, यही व्याख्या में लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट 91 से हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में 90 प्रश्न तक हमने देख लिया, जिसमें देखा था कि मनुष्य में शरीर में, मनुष्य के शरीर में जो खून का शुद्धिकरण होता है उस प्रक्रिया को हम डायलिसिस कहते हैं। 91 से अब हम देखते हैं निम्न में से किसकी कमी से मधुमेह होता है, तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह हो जाता है। तो ये बात हमने कई बार पढ़ा है और आपने भी ऑब्जर्व किया होगा, कई बार ही रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इंसुलिन के बारे में हमारा पूर्व ज्ञान क्या है, यहाँ पर रिकलेक्ट करते हैं। तो विकल्प डी तो इसका आंसर हो गया, लेकिन इंसुलिन का शरीर में काम क्या है, तो ब्लड में ग्लूकोज का नियंत्रण करना काम होता है इंसुलिन का, ठीक है। तो अब यही इंसुलिन का स्राव नहीं होता है जब, मतलब अच्छा स्राव कहाँ से होता है, तो अग्न्याशय से इंसुलिन का स्राव होता है। थोड़ी और गहराई में जाएंगे तो अग्न्याशय में ही एक लैंगरहैंस की दीपिका होती है, वहीं से इंसुलिन स्रावित होता है। और थोड़ा बारीकी में बात करेंगे तो अग्न्याशय के लैंगरहैंस की दीपिका में बीटा कोशिका से यानी बीटा सेल से इंसुलिन का स्राव होता है और इसी के स्राव से ब्लड में ग्लूकोज का नियंत्रण होता रहता है। लेकिन जब ये स्राव कम हो जाता है, यानी कि इसका निकलना कम हो जाता है इंसुलिन का, तो व्यक्ति एक रोग से प्रभावित हो जाता है जिसका नाम है मधुमेह और अंग्रेजी में बोलते हैं डायबिटीज, ठीक है। ये तो फैक्ट हो गए और समझ भी। अब इससे जुड़े कुछ और बात है जो विविध वाले प्रश्नों में पूछ लेता है, जैसे कि विश्व मधुमेह जागृति दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व मधुमेह जागृति दिवस 27 जून को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है। याद रखिए 14 नवंबर को ही चिल्ड्रन डे, जब मिठाई बांटते हैं वो 14 नवंबर को ही मनाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, एड्स निम्न कारणों में से किसके द्वारा होता है? तो एड्स विषाणु, जिसको अंग्रेजी में वायरस कहते हैं, तो वायरस के कारण होता है, ठीक है। विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। वायरस के बारे में जब बात कर ही रहे हैं, अच्छा पहले एड्स के बारे में एक दो बात कर लेते हैं। जैसे एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है, तो ये तो आपको याद होगा। अच्छा, एड्स का जो फुल नेम है वो क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। एक दिसंबर तो मैंने बोल ही दिया कि विश्व एड्स दिवस मनाए जाते हैं। विषाणु के बारे में बात करते हैं, विषाणु से होने वाले रोग और कौन कौन से हैं? तो देखिए, विषाणु से मेनिनजाइटिस होता है, ट्रेकोमा, छोटी माता, खसरा, गलसुआ और रेबीज यानी कि जिसको हाइड्रोफोबिया बोलते हैं, ये रोग भी होता है विषाणु से ही, ठीक है। कुछ और रोग हैं विषाणु से होने वाले, जैसे कि चेचक, इन्फ्लुएंजा, पोलियो, डेंगू ज्वार और पीलिया जिसको हेपेटाइटिस या जॉन्डिस कहते हैं, तो ये भी विषाणु के द्वारा होने वाले रोग हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, एड्स किसके कारण होता है? तो अभी हमने देखा था कि विषाणु यानी कि वायरस के कारण एड्स होता है और एड्स से जुड़ी हुई तीन चार पाँच फैक्ट कि एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। अच्छा, एक एलिसा टेस्ट भी होता है एड्स की पहचान के लिए, तो ये भी याद रखना है। इम्यून सिस्टम को कमजोर कर देता है एड्स होने पर और इसका फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। इसका मतलब ये हो जाने से क्या होता है कि रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता जो शरीर की होती है वो कम जाती है और ब्लड सर्कुलेशन अव्यवस्थित होने लगता है। और एलिसा टेस्ट के बारे में तो मैंने बात कर ही लिया। नेक्स्ट, एच आई वी द्वारा होने वाला रोग है, तो एच I we से एड्स रोग होता है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। और तो बाकी सारा फैक्ट अभी अभी हमने बात की। नेक्स्ट देखते हैं, स्त्रियों की तुलना में पुरुष अधिक वर्णांधता से पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि, तो पहला तो फैक्ट यही हो गया, ध्यान रखना है, स्त्रियों की तुलना में पुरुष अधिक वर्णांधता से यानी कि वर्ण के अंधत्व से पीड़ित होते हैं, तो ये फैक्ट है। और दूसरा इसमें इसका आंसर क्या है, इस क्योंकि उनमें केवल एक्स एक एक्स क्रोमोसोम होता है, पुरुषों में चूंकि एक ही एक्स क्रोमोसोम होता है और दूसरा तो वाई होता है, तो इस यही कारण है कि स्त्रियों की तुलना में पुरुष अधिक वर्णांधता से पीड़ित होते थे। इस क्वेश्चन को पता है कथन कारण के रूप में भी बनाया जा सकता है। लिख देगा ऊपर में कथन और लिखेगा स्त्रियों की तुलना में पुरुष अधिक वर्णांधता से पीड़ित होते हैं, कारण उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है, तो उसमें से यही इसका आंसर सही हो जाएगा जब ऐसा क्वेश्चन पूछे तो कि कथन और कारण दोनों सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या करते हैं। नेक्स्ट, एस्प्रिन कहाँ से मिलती है? तो एस्प्रिन एक पेड़ से मिलती है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। एस्प्रिन कहाँ से, एस्प्रिन एक दवा है, है ना। एस्प्रिन और एंटीपायरेटिक यानी कि ज्वर हर, मतलब बुखार को हरने वाला दवाएं वेदना निवारक का काम करती है, मतलब दर्द निवारक का काम करती है। इन दवाओं को विलो वृक्ष की छाल से प्राप्त किया जाता है, तो विलो वृक्ष की छाल से किसे प्राप्त किया जाता है? एस्पिरिन को। नेक्स्ट, अच्छा, सिनकोना वृक्ष की छाल से क्या प्राप्त किया जाता है? तो मलेरिया जो रोग होता है, मलेरिया निवारक जो कुनैन होता है, तो कुनैन प्राप्त किया जाता है सिनकोना वृक्ष के छाल से। और अभी हमने पढ़ा कि बिलो वृक्ष की छाल से एस्पिरिन प्राप्त किया जाता है, ठीक है। और एस्पिरिन क्या है? एक ये जो मतलब कि वेदना निवारक दवा है, दर्द निवारक दवा। नेक्स्ट है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक का उपयोग करेंगे? तो नाइट्रोजन का उर्वरक हम करते हैं गेहूं की खेती के लिए, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, अच्छा इसमें व्याख्या भी पढ़ लेते हैं। गेहूं की खेती के लिए नाइट्रोजन युक्त उर्वरक का उपयोग किया जाता है जो यूरिया में मिलता है, तो बस इतनी ही बात थी। नेक्स्ट, क्लोरोफिल में कौन सा धातु आयन पाया जाता है? तो क्लोरोफिल फिल में मुख्य रूप से मैग्नीशियम पाया जाता है क्लोरोफिल में, ठीक है। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का केंद्र क्लोरोफिल ही होता है, तो ये तो फैक्ट आपको पता ही होगा। व्याख्या में वही बात लिखा हुआ है, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम आयन पाया जाता है। क्लोरोफिल पौधों में उपस्थित हरे प्रकाश संश्लेषण वर्णक है, तो एक तरह का पिगमेंट होता है, ग्रीन पिगमेंट होता है क्लोरोफिल। यह प्रकाश ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से रासायनिक ऊर्जा में बदलने की प्रक्रिया की शुरुआत करता है। तो अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि प्रकाश प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से रासायनिक ऊर्जा में बदल बदलने की प्रक्रिया का शुभारंभ कौन करता है? तो क्लोरोफिल करता है, ठीक है। नेक्स्ट, पौधों एवं पेड़ों का खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो उसको फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। फोटोसिंथेसिस को ही हिंदी में क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण। और वैसे फोटोसिंथेसिस होने के लिए पौधों में, यानी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होने के लिए क्या क्या चीज़ चाहिए होता है? कच्चा पदार्थ क्या है? तो सी ओ टू चाहिए होता है यानी कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ चाहिए होता है यानी कि जल चाहिए होता है, पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल चाहिए होता है और प्रकाश चाहिए होता है। तो चार चीज़ें रॉ मटेरियल के रूप में चाहिए होता है फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया अगर कोई पेड़ पौधा कर रहा है तो, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन कहीं पर यह भी हमने डिस्कस किया था कि ऑक्सीजन प्रकाश संश्लेषण का बाई प्रोडक्ट कौन होता है? तो ऑक्सीजन होता है। तो ये भी फैक्ट एक ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। तो जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग अगर कोई है तो वो पुष्प होता है, यानी कि फूल होता है, अंग्रेजी में इसको फ्लावर कहेंगे, ठीक है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अब इससे जुड़े हुए चार पांच फैक्ट है जिसपे क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना होती है। जैसे सबसे पहला ये कि काम क्या होता है, तो फल बनाने का काम और उसके अंदर बीज निर्माण करना, ये दोनों काम होता है पुष्प का, ठीक है। अच्छा, एक होता है कि पुमंग और जायंग। तो पुमंग क्या है? पुमंग दरअसल नर जनन भाग होता है पुष्प का, और जायंग क्या होता है? तो जायंग मादा जनन भाग होता है पुष्प का, ठीक है। और वास्तविक जनन भाग होता है पुमंग, पुमंग नर जनन भाग, वास्तविक जनन भाग, और जायंग मादा जनन भाग, वास्तविक जनन भाग। तो अब ये तो हो गया पुमंग और जायंग। कुल मिलाकर ऐसे याद रखिए, पुमंग नर से संबंधित है, जायंग मादा से संबंधित है, ऐसे करके। कार्य तो हो ही गया है, कार्य पर बात।
नेक्स्ट ये है कि अब इसमें एक होता है एंथोलॉजी। तो एंथोलॉजी क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि एंथोलॉजी के अंतर्गत हम क्या अध्ययन करते हैं, तो पुष्प का अध्ययन करते हैं। और इससे पहले भी हमने कई अध्ययन के बारे में बात किया है, है ना, तो वो वाले सारे भी रिपीट अभी ही कर देता हूँ। जैसे एक पढ़ा था कि माइकोलॉजी के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं, तो कवक का अध्ययन करते हैं माइकोलॉजी के अंतर्गत। लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत क्या अध्ययन करते हैं, तो लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत हम लाइकेन का अध्ययन करते हैं। इसके अलावा चार और थे, क्या क्या था? पहला था कि जियोलॉजी के अंतर्गत हम क्या करते हैं अध्ययन, तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना का अध्ययन करते हैं। ओरोलॉजी के अंतर्गत पर्वतों का अध्ययन करते हैं। सेरोलॉजी के अंतर्गत ब्लड सीरम का अध्ययन करते हैं। और ऑस्टियोलॉजी साइंस के ब्रांच का जो मतलब साइंस का ब्रांच जो ऑस्टियोलॉजी है उसके अंतर्गत हम हड्डियों की पढ़ाई यानी हड्डियों का अध्ययन करते हैं। तो ये सारे आठों अध्ययन के पाठ हो, मतलब अध्ययन से संबंधित जो फैक्ट थे उसको हमने देख लिया। और इसमें था कि एंथोलॉजी के अंतर्गत हम पुष्प विज्ञान मतलब पुष्प के बारे में अध्ययन करते हैं, ठीक है। अच्छा, एक खास बात यह है कि जो पूर्ण पुष्प होगा यानी कि फुल फ्लावर जो होगा वो चार चक्र उसमें होते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायंग, ठीक है। अच्छा, आपने ये भी देखा है अभी कि ये जो बाह्य दलपुंज और दलपुंज जो होता है ये सहायक अंग होते हैं पुष्प के, और पुमंग और जायंग जो होते हैं ये दरअसल आवश्यक अंग होते हैं। पुमंग क्या होता है, तो पुष्प का नर जनन भाग होता है, और जायंग क्या होता है, तो स्त्री जनन भाग यानी मादा जनन भाग होता है ये पुष्प का, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट थे। नेक्स्ट देखते हैं। वैसे तीन चार पाँच वीडियो का ना, तीन चार पाँच मिनट का ना एक खान सर का वीडियो पड़ा हुआ है फ्ला, फ्लावर पर, तो ऑफिशियल में नहीं है, शायद कहीं और है यूट्यूब पे, तो उसको जरूर देख लीजिएगा। फ्लावर के बारे में बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट उन्होंने समझाया है। अब नेक्स्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, और अच्छा लगता हो ना तो ज़रूर शेयर कर दीजिए, तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। हंड्रेड प्रश्न तक हमने देख लिया है, जिसमें ये देखा था कि जीवन चक्र की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण जो पौधा का अंग होता है वो पुष्प होता है। अच्छा, एंथोलॉजी के अंतर्गत पुष्प का अध्ययन करते हैं। एक सौ एक से देखते हैं, सबसे लंबी जीवित वृक्ष जो है वो सिकोया या रेडवुड की वृक्ष होती है, सबसे लंबी जीवित वृक्ष। और सबसे छोटी कौन सी होती है, तो सबसे छोटा जो होता है एंजियोस्पर्म वुल्फिया होता है। ये दो फैक्ट हो गया इसमें। अच्छा, वैसे ये जो रेडवुड या सिकोया है तो एक सौ पंद्रह मीटर से अधिक लंबा होता है ये, जबकि ये सबसे छोटा जो वृक्ष है वो एंजियोस्पर्म वुल्फिया है, ठीक है। एक यहाँ पर एक विकल्प है यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस। तो यूकेलिप्टस को क्या बोलते हैं, पारिस्थितिकी आतंकवादी बोलते हैं। क्वेश्चन ऐसे बना हुआ मिला है कि पारिस्थितिकी आतंकवादी निम्नलिखित में से किस पौधे की प्रजाति को कहते हैं, तो यूकेलिप्टस को कहते हैं, ठीक है, यूकेलिप्टस।
मूल रूप से ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, वैसे भारत में भी नीलगिरी के आसपास मिल जाएगा और भी कहीं कहीं मिल जाता है ये, तो याद रखना है। अच्छा, क्वेश्चन ये से बना हुआ है कि मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है ये वृक्ष, तो यूकेलिप्टस ऑस्ट्रेलिया के आसपास पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, एस्पिरिन है, तो एस्पिरिन एक प्रकार का एंटीपायरेटिक होता है जिसको ज्वर हारी यानी बुखार को हरने वाला कहते हैं, तो एंटीपायरेटिक है एस्पिरिन, ठीक है। एस्पिरिन एंटीपायरेटिक तो है, इसके अलावा फेनेसिटीन, एटीपायरिन और एमिनोपाइसी पायरिन, ये सब सारे भी एंटीपायरेटिक के ही उदाहरण हैं। काम क्या होता है, इसका यूज कब करते हैं एस्पिरिन का, तो ज्वर अवस्था में, नहीं जब बुखार लग जाए तो उस समय हम बॉडी टेम्परेचर को कम करने के लिए उसे पूरा, मतलब कि उसे पुनः साधारण अवस्था में लाने के लिए हम करते हैं। किसका उपयोग, एंटीपायरेटिक का उपयोग करते हैं, जैसे कि एस्पिरिन हो गया, जैसे कि फेनेसिटीन हो गया, जैसे कि एटीपायरिन हो गया या फिर एमिनोपायरिन हो गया। अच्छा, ब्लड टेम्प ये ब्लड ये टेम्परेचर को समान अवस्था में करने के लिए हम एंटीपायरेटिक का यूज करते हैं। अच्छा, टेम्परेचर से याद आना चाहिए एक चीज़ कि हाइपोथैलेमस ग्रंथि होती है कहाँ, मस्तिष्क में। इसका काम भी क्या है, इसका काम भी ताप नियंत्रण करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है, तो सोयाबीन, सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है और एमपी जो है यानी मध्य प्रदेश, वो सोयाबीन उत्पादन में शीर्ष राज्य है, तो ये भी याद रखना है, एक फैक्ट है। नेक्स्ट है, अच्छा इसमें लिखा हुआ है कि लगभग 38 से 42 परसेंट तक प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है सोयाबीन में। नेक्स्ट है, तना काट आमतौर से किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है, तो गन्ना या फिर गुलाब। गुलाब तो ऑप्शन में है ही नहीं, लेकिन गुलाब और गन्ना दोनों के प्रवर्धन के लिए तना काट आमतौर पर किया, तना काट पद्धति का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, अच्छा इसमें एक लिखा हुआ है कि गन्ना का कायिक प्रवर्धन डाली कलम या पेड़ी द्वारा होता है, ठीक है, लेकिन हर मूठी फसल के साथ उपज हर बार घटती जाती है, मतलब जितनी बार उस कटे हुए को लगाएंगे तो हर बार ये फसल घटता जाता है, इसीलिए हर 3 से 4 वर्ष बाद ताजी डाली कलियों का पुनःरोपण करना पड़ता है। नेक्स्ट, संसार का सबसे बड़ा पुष्प है, तो रेफ्लेसिया जो होता है संसार का सबसे बड़ा पुष्प है। अच्छा, अभी हमने देखा था कि सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है, तो सिकोआ, जिसको रेडवुड भी कहते हैं, सबसे लंबा जीवित वृक्ष है। और सबसे छोटा जीवित वृक्ष कौन सा है, तो एंजियोस्पर्म वुल्फिया, ठीक है। और सबसे बड़ा पुष्प अब हमने देख लिया रेफ्लेसिया को। लिखा हुआ है व्याख्या में संसार का सबसे बड़ा फूल रेफ्लेसिया है। यह इंडोनेशियाई वर्षा वन में डॉक्टर जोसेफ अर्नाल्ड द्वारा 1818 में पहली बार खोजा गया। इस फूल का व्यास 100 सेंटीमीटर तक, वजन 10 किलोग्राम तक होता है। ऐसा इतना बड़ा, इतना भारी फूल है। नेक्स्ट, <laughs> इतना भारी फूल है, इसको अगर फरवरी के महीने में किसी तारीख को अगर किया जाए तो मतलब क्या दृश्य होगा, 10 किलो का फूल। नेक्स्ट, वैसे फरवरी से याद आया, 10 फरवरी को पता है दलहन दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय दलहन दिवस, तो ये भी याद रखना है। नेक्स्ट, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? तो हरगोविंद खुराना को दरअसल जीन के संश्लेषण के लिए सम्मानित किया गया था 1968 में। हाँ, तो विकल्प बी इसका सही आंसर है। क्या लिखा हुआ है? हरगोविंद खुराना को जीन संश्लेषण के लिए 1968 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। उन्होंने अपनी खोज से अनुवांशिक कोड की व्याख्या की और प्रोटीन संश्लेषण में इसकी भूमिका का पता लगाया था। तो इसी कारण को नोबेल प्राइज मिला कब? 1968 में। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> वैसे 1967 से 68 के आसपास भारत में हरित क्रांति का दौर था, तो ये भी एक फैक्ट है इकोनॉमिक्स या फिर एग्रीकल्चर से। नेक्स्ट है, डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है, तो नाइट्रस ऑक्साइड। इसमें कई तरह के क्वेश्चन बनते हैं, जैसे आ जाएगा कि हास्य गैस निम्नलिखित में से कौन सा है, तो नाइट्रस ऑक्साइड है। यानी लाफिंग गैस कौन सा है, तो नाइट्रस ऑक्साइड है। डॉक्टर एनेस्थीसिया के रूप में किस गैस का प्रयोग करते हैं, तो नाइट्रस ऑक्साइड का प्रयोग करते हैं या फिर हास्य गैस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट, आर्कियो आर्कियोप्टेरिक्स है, तो ये जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है, पक्षी है यानी कि पंछी, वर्ड्स। विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, तो डॉल्फिन स्तनी में वर्गीकृत किए जाते हैं, ठीक है। डॉल्फिन को सोंस या मुस्कान भी कहा जाता है, जो भागलपुर है एरिया। देखिए कुछ फैक्ट को जानते हैं पहले डॉल्फिन से जुड़े हुए। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है डॉल्फिन, ठीक है, और इसका वर्गीकरण किया जाता है स्तनी वर्ग के जीव में, ठीक है। तीसरा, एशिया का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य भागलपुर में। एशिया का बोल रहा हूँ, भारत का नहीं, एशिया का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य भागलपुर में है। और सुल्तानगंज जहांगीरा कहलगांव बटेश्वर तक, मतलब सुल्तानगंज जहांगीरा कहलगांव बटेश्वर तक ये क्षेत्र फैला हुआ है अभ्यारण्य वाला, और 60 किलोमीटर में फैला हुआ है। और वो भागलपुर में इसके वन विभाग के द्वारा मुस्कान कहा जाता है, मुस्कान नाम भी दिया जाता है। और सोंस, तो बिहार स्पेसिफिक में एक क्वेश्चन हो सकता है कि मुस्कान किसे कहा जाता है, तो डॉल्फिन को मतलब कहा जाता है, पुकारा जाता है। सोंस भी इसका नाम है। 5 अक्टूबर को वैसे गंगा नदी डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 2010 से इसके संरक्षण का काम चल रहा है 5 अक्टूबर 2010 से, तो इसीलिए 5 अक्टूबर को गंगा नदी डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है। अभी बहुत सारे दिवस के बारे में बात किया है हमने इन सीरीज में, जैसे 1 दिसंबर एड्स दिवस, दस दिसंबर दस फरवरी को विश्व दलहनी, विश्व या राष्ट्रीय दलहनी दिवस, राष्ट्रीय दलहनी दिवस, और क्या हमने बात किया था कौन सा दिवस, 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस, और 27 जुलाई को, सॉरी 27 जून को विश्व मधुमेह जागृति दिवस, ठीक है। तो ये सारे दिवस थे। नेक्स्ट है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, प्रतिवर्ष 5 लाख भर्ती भारतीय एक रोग से मरते हैं, इसकी पहचान करें। तो उस समय का करंट अफेयर से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन था, तो क्षय रोग यानी कि कर्क रोग से मरते हैं। वैसे इसमें जो महत्वपूर्ण फैक्ट है, विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है, तो 24 मार्च को मनाया जाता है। और ये आपको आ रहा है ना याद, अभी प्रचार आता है टीबी हारेगा देश जीतेगा, तो 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाए जाते हैं।
अब अच्छा, इसमें कुछ फैक्ट लिखा हुआ है। क्षय रोग का कारण जीवाणु है, तो याद रखना है क्षय रोग का कारण क्या होता है? जीवाणु, विषाणु नहीं होता है। उसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, तो इसीलिए इसको टीबी भी कहते हैं। क्षय रोग से मनुष्य का फेफड़ा प्रभावित होता है, तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। क्षय रोग से मनुष्य के शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो फेफड़ा प्रभावित होता है। अब नेक्स्ट लास्ट वीडियो आएगा, उसमें ये सारे हम क्वेश्चंस को डील कर लेंगे, ठीक है। वीडियो कैसा लगा सुझाव जरूर दीजिए, और किस प्रकार के और वीडियो बनाने चाहिए ये भी आप मुझे बता सकते हैं, मैं जरूर बनाऊंगा। नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों को हम देख रहे थे और हमने 110 प्रश्नों को देख लिया। ये लास्ट वीडियो है इस कड़ी का, और जिसमें हमने देखा था कि विश्व क्षय रोग दिवस प्रतिवर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से सबसे मीठी चीनी है, तो फ्रुक्टोज को सबसे मीठी चीनी कहते हैं, यानी सबसे मीठा शर्करा, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट, ऐसे इससे जुड़ा हुआ कुछ फैक्ट है, जैसे लगभग सभी फल या शहद या कुछ और में भी ये क्या होते हैं, कुछ ना कुछ मात्रा में होता ही होता है क्या, फ्रुक्टोज, जो कि क्या है, सबसे मीठी चीनी है, और एक प्रकार का ये प्राकृतिक मोनोसैकेराइड होता है, ठीक है। तो तीन फैक्ट हो गया, सबसे मीठी चीनी यानी कि सबसे मीठी शर्करा, ये कौन होता है, फ्रुक्टोज होता है। और प्रायः सभी फलों में, जैसे कि फल हो गया फिर शहद में, कुछ ना कुछ मात्रा में ये फ्रुक्टोज पाया ही जाता है, और इसको क्या कहते हैं, प्राकृतिक मोनोसेकेराइड। तो तीन तीन फैक्ट इससे जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट, वही बात व्याख्या में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है, शर्कराओं में सबसे मीठी है, तो रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, शर्कराओं में सबसे मीठी कौन होती है, फ्रक्टोज होता है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट, अच्छा ये फ्रक्टोज सर या, आपको याद आ रहा होगा, इसके देखिए एक विकल्प है ग्लूकोज। तो शरीर में यानी शरीर शरीर के ब्लड में ग्लूकोज का नियंत्रण करने का काम कौन करता है, इंसुलिन करता है। इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है, तो इंसुलिन जो स्रावित होता है, हमने कई बार पढ़ा है, इंसुलिन अग्न्याशय के लैंगरहैंस की द्वीपिका के बीटिका सॉरी बीटा सेल से स्रावित होता है। क्या इंसुलिन, इंसुलिन का काम क्या है, ग्लूकोज का ब्लड में नियंत्रण करना। और इसकी कमी हो जाए तो शरीर का कौन शरीर को कौन सा रोग हो जाता है, तो मधुमेह, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, डायबिटीज कहते हैं, ठीक है। चौदह नवंबर को विश्व डायबिटीज दिवस मनाया जाता है और सत्ताईस जून को विश्व ये डायबिटीज मतलब मधुमेह जागृति दिवस मनाया जाता है, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है, कड़वाहट के लिए मानव जीभ का संवेदनशील क्षेत्र है, तो पीछे का भाग जो होता है जीभ का, वो कड़वाहट के लिए संवेदनशील होता है, जबकि जीभ का आगे का भाग जो होता है वो मीठा के लिए संवेदनशील होता है, ठीक है। तो ये दोनों फैक्ट याद रखना है। देखिए व्याख्या में भी लिखा हुआ है कि मानव जीभ का अग्र छोर मीठे, पश्च भाग कड़वे, पार्श्व किनारे खट्टे तथा अग्र छोर एवं किनारे नमकीन स्वादों का अनुभव करते हैं। तो ये ही बात है लिखा हुआ। नेक्स्ट, मटर पौधा है, तो मटर पौधा क्या होता है, द्विबीजपत्री शाक होता है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, मटर पौधा द्विबीजपत्री होता है, ये भी बात याद रखने के योग्य है।
इसकी कई प्रजातियां हैं, जैसे स्वर्ण रेखा, अपर्णा, पारस, अंबिका, ये सब इसकी प्रजातियां हैं। अच्छा, मटर किस प्रकार का फसल है? तो मटर पता है रबी फसल होता है। कैसा? रबी फसल। रबी फसल से याद आना चाहिए, पता है आपको भारत सरकार एमएसपी घोषित करती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस फसलों पर घोषित करती है। आपने तो सुना ही होगा, अखबारों में पढ़ा ही होगा। तो मेरा प्रश्न ये है कि जो पहला तो ये प्रश्न बनता है कि कितने फसलों पर एमएसपी जारी किया जाता है। सारे फसलों पर एमएसपी जारी नहीं किया जाता है, तो कितने फसलों पर? तो 22 फसल पर कुल एमएसपी जारी किया जाता है भारत सरकार के द्वारा, ठीक है। अब मेरा प्रश्न, अब मेन प्रश्न है जो आपको बताने हैं, ये है कि इस 22 में से कितने रबी फसलों पर एमएसपी जारी किया जाता है, क्योंकि इस मटर पौधा एक तरह का रबी फसल है, आपको पता है। चलिए मैं देखिए आपको बताता हूँ, पता तो होगा ही आपको। छः फसल होते हैं, बार बाईस में से छः जो होते हैं वो रबी फसल होते हैं जिस पर एमएसपी जारी किया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, बोया कब जाता है इस रबी फसल को? रबी फसल को बोया जाता है अक्टूबर नवंबर के महीने में, जब टेम्परेचर कम होता है, और कटाई इसकी होती है फरवरी से मार्च महीने में, जब टेम्परेचर बढ़ने लगता है। नेक्स्ट, ये व्याख्या में वही बातें लिखी हुई है। फलियां अत्यधिक पौष्टिक होती है क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में होती है। तो फलियां इसलिए अधिक पौष्टिक होती है क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। प्रोटीन से याद आया, एक क्वेश्चन पर हमने ये भी बात की थी कि प्रोटीन की मात्रा सबसे ज़्यादा किसमें होती है, तो ये होती है सोयाबीन में। और उसी समय हमने ये भी चर्चा किया था कि सोयाबीन की सबसे ज़्यादा मात्रा कौन उपज उपजाता है, यानी कौन उसका उत्पादन करता है, तो मध्य प्रदेश यानी कि एमपी। एमपी जो है सबसे ज़्यादा वहाँ सोयाबीन होता है, जो प्रोटीन का सबसे बड़ा स्रोत है, अड़तीस से बयालीस परसेंट तक प्रोटीन होता है उसमें। अच्छा, जो ये फलियाँ होती है, दरअसल इसका जो पौधों का कुल होता है वो लिग्यूमिनेसी कुल का पौधा होता है। और इसमें खास बात ये होता है इस कुल में कि नाइट्रोजन स्थिर स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु होते हैं लिग्यूमिनेसी कुल के पौधों में, जैसे कि अरहर का पेड़ जो होता है उसमें भी ऐसा होता है। नेक्स्ट, अच्छा ये वही लिखा हुआ है कि साग कुल का द्विबीजपत्री पौधा है मटर। मटर के बारे में मैंने देखा था ना, तो साग कुल का द्विबीजपत्री पौधा है और रबी फसल है एक प्रकार का, प्रजाति इसका अपर्णा, पारा, अंबिका, स्वर्ण रेखा, ये सब सारे हैं। नेक्स्ट, थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो टी एच एस, जिसका निर्माण पीयूष ग्रंथि में होता है, यही अंतःस्रावी हार्मोन है, ठीक है। टी एस एच का फुल फॉर्म होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो थायराइड को स्टिमुलेट करता है। स्टिमुलेट का मतलब उद्दीपन, उसको एक तरीके से प्रेरणा का काम करता है। नेक्स्ट, थायराइड ग्रंथि की खराबी किसकी कमी के कारण होती है? तो आयोडीन की कमी के कारण थायराइड ग्रंथि की खराबी हो जाती है। काम क्या होता है शरीर में थायराइड ग्रंथि का? तो थायरॉक्सिन स्रावन करना, इसके लिए उत्तेजक हार्मोन टीएसएच होता है। टीएसएच का मतलब फुल फॉर्म क्या होता है? Thyroid stimulating hormone. अच्छा, नेक्स्ट क्या है? अच्छा, इसकी कमी से क्या हो जाता है, कौन सा रोग हो जाता है? तो घेगा, घोंघा रोग, घेंघा रोग हो जाता है। इसको अंग्रेजी में ग्वाइटर रोग बोलते हैं। ठीक है, किसकी कमी से? थायराइड की कमी से। थायराइड ग्रंथि मतलब आयोडीन की कमी से, सॉरी, थायराइड ग्रंथि से तो मतलब आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि खराब भी होता है और आयोडीन की कमी से होने वाला रोग घेंघा रोग है, जिसको अंग्रेजी में ग्वाइटर रोग बोलते हैं। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ कि रुधिर में आयोडीन एवं थायरॉक्सिन की कमी होने पर पीयूष ग्रंथि से टीएसएच यानी कि थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन का स्रावन बढ़ जाता है, जिसका प्रभाव थायराइड को अधिकाधिक हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करना होता है। शरीर में आयोडीन की कमी से घेंघा यानी ग्वाइटर नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट, जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। ध्यान रखना है कि जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तो कैसे उपभोक्ता होते हैं? द्वितीयक उपभोक्ता। पहले तो उपभोक्ता होते हैं, एक अपने आप में एक फैक्ट है, लेकिन द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं इसमें बात। जैसे मानव एवं अन्य जीव जो होते हैं वो सर्वाहारी होते हैं। मांसाहारी को द्वितीयक या गौण उपभोक्ता बोलते हैं, जबकि शाकाहारी को प्राथमिक उपभोक्ता बोलते हैं। और प्राथमिक उत्पादक कौन होता है? तो पौधे जो होते हैं प्राथमिक उत्पादक होते हैं। तो वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो एक प्रेम पूर्वक लाइक करके जाइएगा, क्योंकि लास्ट वीडियो है और लास्ट तक देखने के लिए आपको thank you. Master video भी अपलोड कर दिया जाएगा कुछ दिनों में, तो ये भी ध्यान रखना है। और हाँ, अच्छा लगा हो ना तो शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइबर बढ़ाने में मेरी मदद कीजिए। Thank you.